Hello hello hello, good evening everyone. कैसे हैं सारे बच्चे, प्यारे प्यारे बच्चे, क्या हाल चाल है आप सबके? मैं Kamal Sharma स्वागत करता हूं आपका infinity learn by Shri Chaitanya में। तो बच्चों हम यहाँ पे इलेवेंथ के प्रारंभ बैच के अंदर हैं और आज हम एक बहुत बढ़िया सा, बहुत सुंदर सा चैप्टर शुरू करने वाले हैं जिसका नाम है Redox रिएक्शन। अब ये मैंने पिछली बार गैशियस स्टेट को खत्म करते हुए बताया था कि क्या रीजन है क्यों हम सेकंड बुक के पहले चैप्टर पे भी अभी से स्टार्ट कर रहे हैं या सेकंड बुक का पहला चैप्टर अभी से क्यों कर रहे हैं, क्योंकि फिजिकल chemistry में बच्चों ये तीन चैप्टर, पहला बेसिक कॉन्सेप्ट ऑफ chemistry, पांचवा गैशियस स्टेट और आठवां Redox रिएक्शन, ये तीनों आपस में जुड़े हुए हैं। और इस चैप्टर की तो भाई जितनी तारीफ की जाए उतनी कम, इस चैप्टर की तो भाई जितनी तारीफ की जाए उतनी कम। क्यों? क्योंकि ये चैप्टर आपको chemistry से प्यार करवा देगा, ये चैप्टर आपकी इनऑर्गेनिक chemistry को स्ट्रांग बनवा देगा, ये चैप्टर आपकी फिजिकल chemistry को स्ट्रांग बनवा देगा, ये चैप्टर आपको बहुत सारे कॉन्सेप्ट, बहुत सारे कंपाउंड के नाम, बहुत सारे आयन को समझने में हेल्प कर देगा। और इसके लिए सिर्फ एक चीज को अच्छे से समझना है, जो इस चैप्टर का पहला टॉपिक है, जो आज हमारा टारगेट होने वाला है कि भैया oxidation number क्या होती है। देखो सुना सबने है, बहुत सारे लोगों ने oxidation number के बारे में सुन रखा है और बहुत सारे लोगों ने oxidation number को शायद पढ़ भी रखा होगा कि oxidation number क्या होती है और कैसे निकाली जाती है। तो हम oxidation number को सीखेंगे तो है ही, और एक नए तरीके से सीखेंगे जिसमें हो सकता है बहुत सारी आसानी हो जाए। तो एक आसान से तरीके से oxidation number निकालना सीखेंगे और फिर अगले लेक्चर्स में, आगे वाले लेक्चर्स में इस बात को जोड़ेंगे कि भाई oxidation number निकालने का फायदा क्या है, क्या हम oxidation number निकाल के जो बातें याद रखने वाली हैं, जो बातें रटने वाली हैं chemistry के अंदर, क्या उनको भी हम oxidation number से समझ सकते हैं, बता सकते हैं। और बता दूं पहले ही, इनऑर्गेनिक chemistry में 70 से 80% क्वेश्चन जो रिएक्शन वाले आते हैं, कॉन्सेप्ट वाले आते हैं, वो oxidation number से सॉल्व हो जाते हैं। Oxidation number से हम उन्हें सॉल्व कर सकते हैं। तो चलो फटाफट पहले समझते हैं, फटाफट समझते हैं कि भाई oxidation number का मतलब क्या है। जैसे एक सिंपल सा एग्जांपल मैं लेता हूं, इलेवेंथ क्लास को बेसिक लेता हूं, बहुत बेसिक से पढ़ेंगे और बेसिक से बिल्कुल चले जाएंगे एकदम एडवांस लेवल तक, एकदम एडवांस लेवल तक मतलब गर्दा उड़ा देंगे। एक आयन लिखा है नाइट्रेट आयन, सबको सुनना होगा पहले भी, नाइट्रिक एसिड, या इससे ज्यादा नहीं मिले हो तो इससे तो और ज्यादा मिले होंगे, सल्फेट आयन। कौन सा आयन है ये हमारा? सल्फेट। और एक और आयन दिखा देते हैं पॉजिटिव में, अमोनियम।
और एक मॉलिक्यूल भी ले लेते हैं, आयन ही क्यों, अमोनिया का कैटायन अमोनियम। और एक मॉलिक्यूल भी ले लेते हैं, सबसे कॉमन मॉलिक्यूल भाई, डेली इसका का यूज है, हर जगह इसका यूज है, वाटर, पानी, जल, पानी। अब देखो किसी भी मॉलिक्यूल, किसी भी आयन, या सिंपल बोलूं एक पॉलीएटॉमिक पार्टिकल, एक पॉलीएटॉमिक पार्टिकल, पॉलीएटॉमिक पार्टिकल का मतलब क्या है सर कि पॉलीएटॉमिक, पॉली मतलब मेनी, एटॉमिक मतलब एटम, कोई भी ऐसा पार्टिकल जिसके पास बहुत सारे एटम है। तो एक पॉलीएटॉमिक पार्टिकल में जो भी हम ऊपर लिखते हैं ये चीज, ये रिप्रेजेंट करता है उस पार्टिकल का टोटल चार्ज, ये रिप्रेजेंट करता है उस पार्टिकल का टोटल चार्ज। कौन सा चार्ज? टोटल चार्ज, कि भाई तुम मिला जुला के। अब चार्ज आता क्यों है? टोटल चार्ज, ये भी क्या रिप्रेजेंट कर रहा है? टोटल चार्ज। और कुछ नहीं लिखा है इसका मतलब टोटल चार्ज जीरो है, कुछ नहीं लिखा है इसका मतलब टोटल चार्ज जीरो है। तो किसी भी मॉलिक्यूल के ऊपर, किसी भी आयन के ऊपर जो हम नंबर लिखते हैं राइट साइड में, वो बच्चों रिप्रेजेंट करता है टोटल चार्ज को। किसको रिप्रेजेंट करता है? टोटल चार्ज को। बेसिक बेसिक बातों को पहले जोड़ लेते हैं, फिर इस चैप्टर की शुभारंभ कर देंगे। एक एटम है, गोल सा, एक गोल सा एटम है, इसमें प्रोटॉन है, इसमें इलेक्ट्रॉन है। न्यूट्रल होगा अगर उसमें प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन क्या है, बराबर है। प्रोटॉन और इलेक्ट्रॉन बराबर है, सही बात है, हाँ सर। अगर ये एटम प्रोटॉन को तो आदान प्रदान नहीं कर पाएगा क्योंकि प्रोटॉन तो भाई बहुत अंदर होता है, लेकिन इलेक्ट्रॉन का आदान प्रदान कर सकता है। तो अगर ये एटम प्रोटॉन को छोड़ के इलेक्ट्रॉन को गेन कर ले या इलेक्ट्रॉन का लॉस कर ले तो क्या होगा? इलेक्ट्रॉन को गेन करेगा तो गेन यानी निगेटिव, इलेक्ट्रॉन यानी निगेटिव चार्ज। तो अगर इलेक्ट्रॉन को गेन करेगा तो निगेटिव चार्ज बढ़ेगा, निगेटिव चार्ज बढ़ेगा तो एटम पे टोटल निगेटिव चार्ज आने लगेगा, यानी ये बन जाएगा एनायन, ये बन जाएगा एनायन। क्या बन जाएगा? एनायन। और अगर ये लॉस करेगा तो निगेटिव चार्ज घटेगा, पॉजिटिव बढ़ जाएगा। तो जो भी चार्ज आता है वो इलेक्ट्रॉन के ही आने जाने से होता है। ये बन गया कैटायन। तो देखो दो बातें अभी तक एस्टेब्लिश की हैं, बातों को एस्टेब्लिश करेंगे और फिर बातों को लिंक करते जाएंगे, दिमाग में बैठाते जाएंगे। पहली बात एस्टेब्लिश कर ली कि जब भी हम कोई आयन या कोई मॉलिक्यूल लिखते हैं तो जो भी हम उसके ऊपर लिखते हैं वो उसका टोटल चार्ज होता है। क्या होता है? Total charge. सेकंड, किसी भी एटम में चार्ज क्यों आता है? इलेक्ट्रॉन के आने या जाने से। आने से निगेटिव, जाने से पॉजिटिव, आने से उनके आए बाहर, जाने से उनके जाए बाहर। तो जो भी हम मॉलिक्यूल पढ़ रहे हैं, अब देखो NO3 में नेट है निगेटिव चार्ज, नो। NO3 क्या है? नो है हमारा। तो NO3 में नेट निगेटिव चार्ज है, क्यों आया होगा? मॉलिक्यूल ने बॉन्ड बनाया होगा, है ना, बॉन्ड बनाया होगा, इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग, इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर, ये बात तो नाइन टेंथ में भी पढ़ते हैं, आयोनिक बॉन्ड, कोवेलेंट बॉन्ड। तो जो बॉन्ड बना होगा उससे इलेक्ट्रॉन आए या गए होंगे, बॉन्ड बनने की वजह से इलेक्ट्रॉन आए या गए होंगे, और अगर इलेक्ट्रॉन आए या गए हैं तो चार्ज भी आया गया होगा, चार्ज भी आया या गया होगा। तो इन इंडिविजुअल एटम पे कुछ चार्ज आया होगा, जैसे इस पे ए मान लेते हैं, इस पे बी मान लेते हैं, इस पे सी मान लेते हैं, इस पे डी मान लेते हैं, और इन्हीं चार्जेस की वजह से हम कहते हैं कि जब इन सबको जोड़ा तो जोड़ के कितना चार्ज आ रहा है, माइनस का वन। जोड़ के कितना चार्ज आ रहा है, माइनस का वन, जो हमने यहां पे टोटल चार्ज लिखा है। तो किसी भी इंडिविजुअल एटम पे, किसी भी मॉलिक्यूल के अंदर जो चार्ज आता है उसी को हम बच्चों केमिकल बॉन्डिंग नाम के चैप्टर में फॉर्मल चार्ज और जनरल सेंस में केमिकल बॉन्डिंग के बाहर के चैप्टर में oxidation number कहते हैं। उसी को हम क्या कहते हैं, oxidation number, या फिर उसी का दूसरा नाम है ऑक्सीडेशन स्टेट, या फिर उसी का दूसरा नाम है ऑक्सीडेशन स्टेट। जैसे H2O का एग्जांपल एक और ले लेते हैं, H2O क्या है, H H O, मान लेते हैं यहां पे X है, यहां पे Y है, यहां पे Z है, तो यानी X वाला चार्ज, Y वाला चार्ज, Z वाला चार्ज, सब मिला के कितना आ रहा है, जीरो। सब मिला के कितना आया, जीरो। तो एक एटम पे, एक अकेले एटम पे जो भी चार्ज आता है वो चार्ज कहलाता है उसका oxidation number, या वो चार्ज कहलाता है उसका ऑक्सीडेशन स्टेट। तो ये तो भैया बात हुई कि oxidation number का मतलब क्या है, क्यों आया। कहीं ना कहीं एटम के पास से इलेक्ट्रॉन अगर एक्सेस में होंगे, इलेक्ट्रॉन बढ़ेंगे तो निगेटिव आएगा। इस बात को अच्छे से समझो, यह यूज होगी आगे अभी। इलेक्ट्रॉन बढ़ेंगे तो निगेटिव आएगा और इलेक्ट्रॉन डिक्रीज करेंगे तो पॉजिटिव आएगा। और इसी वजह से मॉलिक्यूल के अंदर, आयंस के अंदर इंडिविजुअल एटम पे कुछ ना कुछ चार्ज होगा। इवन जो मॉलिक्यूल पूरी तरह से न्यूट्रल है उसके भी अलग-अलग एटम पे कुछ ना कुछ चार्ज होगा। हो सकता है दोनों हाइड्रोजन एटम सेम है तो दोनों का चार्ज भी सेम हो। हो सकता है तीनों ऑक्सीजन एटम सेम है तो तीनों का चार्ज भी क्या हो, सेम हो। तो चार्ज सेम या डिफरेंट वो तो बात की बात है, लेकिन चार्ज आता है। और उसी चार्ज को हम क्या बोल रहे हैं, उसी चार्ज को बच्चों हम लोग क्या बोल रहे हैं, oxidation number. कभी-कभी रियल, कभी-कभी इमेजिनरी। अच्छा यहां इमेजिनरी नंबर भी है, ये क्या बला है देख लेंगे।
सर यहाँ पे तो काल्पनिक दुनिया भी आ गई, देख लेंगे उसको भी। तो किसी भी एटम पे, एक अकेले एटम पे, हमेशा एक एटम पे जो भी रियल या इमेजिनरी, वास्तविक या काल्पनिक चार्ज आएगा, उसी चार्ज को उस एटम का क्या बोला गया? Oxidation number. उसी चार्ज को उस एटम का क्या बोला गया? Oxidation number. Now this is very very important. इस बात को समझना कि भाई oxidation number आखिर चीज क्या है, oxidation number आखिर चीज क्या है, क्यों आता है। अगर फ्री स्टेट से किसमें जा रहा है? कंबाइंड स्टेट में। फ्री स्टेट से किसमें जा रहा है? कंबाइंड स्टेट, यानी कि बॉन्डेड स्टेट। तो जैसा भी मैं तुम्हें बता रहा था वही सब बातें अब यहाँ पे लिख के भी बताई जा रही हैं कि अगर कोई एटम फ्री है, जब वो बॉन्ड बनाएगा तो या तो वो इलेक्ट्रॉन गेन करके बनाएगा, ट्रांसफर करके बनाएगा, शेयर करके बनाएगा, मतलब इलेक्ट्रॉन की अदला बदली करेगा और उसी अदला बदली की वजह से चार्ज आएगा। कैसे फाइंड करते हैं? कुछ रूल्स बनाए गए हैं कुछ फंडामेंटल पॉइंट्स पे, उनकी मदद से, और बॉन्डेड स्टेट का ये रिलेटिव चार्ज होता है, बॉन्डेड स्टेट का रिलेटिव चार्ज होता है। समझ में आई ये बात? क्या ये बात सबको क्लियर है? तो फटाफट यार मुझे बता दो, ये बात सबको क्लियर है, ये बात सबको समझ में आ गई है। ये तीन पॉइंट अभी सर उतने अच्छे से समझ में नहीं आए होंगे क्योंकि अभी इन्हीं तीनों बातों पे बहुत सारा डिस्कशन होगा। ये आज का पूरा लेक्चर हम oxidation number के नाम कर देते हैं, क्योंकि oxidation number समझ में आ गया तो ये चैप्टर थोड़ी देर की बात रह जाएगी, थोड़ी देर की बात रह जाएगी। जैसे देखो, अब बहुत बेसिक सी बात, सोडियम, मैग्नीशियम, सल्फाइड, फॉस्फाइड, ये सब आयन सबने देखे होंगे, नाइट्राइड, ठीक है, carbide, potassium, calcium, iron plus three, ferric, ferric, mercuric, Q plus, ये सब आयन सबने देखे। ये तुम कह सकते हो सब मोनोएटॉमिक है। क्या कह सकते हो इन सबको? इन सबको तुम मोनोएटॉमिक कह सकते हो कि इन सब में एक एटम ही है। ये सब कैसे हैं? मोनोएटॉमिक। बच्चा आज का जो लेक्चर है ये इलेवन ट्वेल्थ ड्रॉपर हर एक बच्चे के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, हर एक बच्चे के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, क्योंकि ये oxidation number ऐसी चीज है जो बार बार आएगी, हर जगह यूज होगी। तो एक अकेले एटम का चार्ज तो भाई सीधे सीधे दिख रहा है। सोडियम की oxidation number हो गई प्लस वन, मैग्नीशियम की oxidation number plus two, sulphur की oxidation number माइनस थ्री, यहां पे फॉस्फोरस की oxidation number minus two, plus two, plus one, minus four, minus three, plus three, plus two और प्लस वन। यानी कि अगर तुम्हारे पास एक अकेला एटम है जिसका चार्ज तुम्हें पता है तो वो चार्ज ही उसकी oxidation number है, वो चार्ज ही उसकी क्या है? Oxidation number, वो चार्ज ही उसकी oxidation number है।
अब बात करते हैं एक से ज्यादा एटम होंगे तब कैसे फाइंड करेंगे। एक से ज्यादा एटम होंगे तो oxidation number को हम कैसे फाइंड करेंगे, चलो उसकी बात करते हैं। तो कोवेलेंट बॉन्ड का भैया मतलब क्या है? भैया क्या मतलब है कोवेलेंट बॉन्ड का? कोवेलेंट बॉन्ड कैसे बनता है? बहुत बेसिक टेंथ लेवल की बात। Bond formed by sharing of electron. एक ऐसा बॉन्ड सर जी जो बनता है इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग से between two atoms. Between two atoms electron की शेयरिंग से जो बॉन्ड बनता है उसको बोलते हैं कोवेलेंट बॉन्ड, जो यूजुअली नॉन मेटल के बीच में बनते हैं। क्योंकि मेटल का काम क्या है? मेटल बिल्कुल साधु इंसान है, मेटल बिल्कुल साधु इंसान है। तो मेटल का काम सीधा सा है कि भाई मुझसे इलेक्ट्रॉन चाहिए लो ले जाओ, इलेक्ट्रॉन चाहिए ले जाओ, खुश रहो। लेकिन नॉन मेटल थोड़े लालची किस्म के, उनको कहेंगे नहीं इलेक्ट्रॉन नहीं देंगे, शेयर कर लेंगे देंगे नहीं, शेयर कर लेंगे लेकिन देंगे नहीं। तो ए का एक एटम आया, बी का एक एटम आया, एक इलेक्ट्रॉन ए ने दिया, एक इलेक्ट्रॉन बी ने दिया, तो हम कहेंगे यहां पे एक इलेक्ट्रॉन पेयर की शेयरिंग हुई, एक इलेक्ट्रॉन पेयर की शेयरिंग हुई, और इस टाइप के कोवेलेंट बॉन्ड को बोल देंगे सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड। ऐसा सबने देखा है, सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड। ऐसे अगर दोनों तरफ से दो दो इलेक्ट्रॉन आ गए तो उसको क्या बोलेंगे? क्या बोलेंगे अगर दोनों तरफ से दो दो इलेक्ट्रॉन आ गए, दो पेयर की शेयरिंग होगी तो डबल बॉन्ड, तीन पेयर की शेयरिंग होगी तो ट्रिपल बॉन्ड। तो हम single bond, double bond, triple bond देखते हैं। अब आइडियली क्या बात हो रही है? आइडियली हमसे यह बात हो रही है कि दोनों तरफ से इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग है, यानी दोनों तरफ इलेक्ट्रॉन का 50-50% शेयरिंग होनी चाहिए, इलेक्ट्रॉन की बराबर की भागीदारी होनी चाहिए। गुड आफ्टरनून आमिर खान, क्या हालचाल है? इलेक्ट्रॉन की बराबर की शेयरिंग होनी चाहिए बच्चों। यहां पे ऐसा होना चाहिए कि ए के पास भी इलेक्ट्रॉन का बीस परसेंट, पचास परसेंट हिस्सा है और बी के पास भी इलेक्ट्रॉन का पचास परसेंट हिस्सा ही है, ना कम ना ज्यादा, बिल्कुल बराबर की शेयरिंग होनी चाहिए। लेकिन क्या बराबर की हो पाएगी? क्या बराबर की हो पाएगी? रियल लाइफ सोचो, क्या हमें यहां पे लालच मिलेगा या नहीं मिलेगा? ग्रीड। और इसी लालच की मेजरमेंट होती है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। इसी लालच की मेजरमेंट क्या होती है?
निगेटिविटी। तो इस बात का मतलब ये होता है सर जी कि कोई एक एटम ऐसा होगा जो ज्यादा जोर जबरदस्ती करेगा, कोई एक एटम ऐसा होगा जो ज्यादा जोर जबरदस्ती करेगा, जो कहेगा नहीं हमें इलेक्ट्रॉन दो, हमें ज्यादा इलेक्ट्रॉन चाहिए, हमें ही सारा इलेक्ट्रॉन दे दो, हम रख लेंगे अपने पास। इन दोनों में से कोई एक होगा जिसको हम कह सकते हैं बाहुबली, वो वहां का बाहुबली होगा, right? Yes yes Vinay Pratap, good evening, good evening Ayan, good evening Parth. बताओ ऑल इन वन तुम्हारा क्या डाउट है? डाउट हमारे पास कैसा भी हो, हम उस डाउट को हल करेंगे, सॉल्व करेंगे। क्या डाउट है तुम्हारा बताओ। हेलो हेलो हेलो, कैसे हैं सारे बच्चे, क्या हाल चाल है, क्या हाल चाल है बच्चों? तो हम लोग oxidation number का कॉन्सेप्ट यहाँ सीख रहे हैं और oxidation number बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है। मैं हमेशा ये बोलता हूं कि oxidation number अगर तुमने सीख लिया तो तुम्हारी chemistry से दोस्ती हो जाएगी, तुम्हें chemistry पसंद आने लग जाएगी, तुम्हें chemistry में चीजें होते हुए दिखने लगेंगी, तुम्हें chemistry में चीजें दिखने लगेंगी। मैं बढ़िया हूं फरमान, तुम कैसे हो, तुम कैसे हो, क्या हाल चाल है? उम्मीद कर रहा हूं सबकी पढ़ाई बहुत बढ़िया चल रही है, सबकी पढ़ाई बहुत बढ़िया चल रही है और ऐसे ही बढ़िया चलती रहनी चाहिए, ऐसे ही बढ़िया चलती रहनी चाहिए। एनसीईआरटी रीडिंग, अभी एनसीईआरटी रीडिंग की हमने बात की थी विनीता, एनसीईआरटी रीडिंग के बारे में बात की थी। एनसीईआरटी रीडिंग के लिए फिजिकल chemistry में मैंने ये बोला है, इसके लिए तुम एक प्रीवियस सेशन है उसको देख सकते हो कि फिजिकल chemistry में सिर्फ और सिर्फ इंपॉर्टेंट बातें ही पढ़नी है। एनसीईआरटी में फिजिकल chemistry से बहुत ज्यादा फायदा नहीं होता है, फिजिकल chemistry में क्वेश्चन लगा के ज्यादा फायदा होता है। तो हर चैप्टर का पहला दो पेज, और जहां भी कोई ऐसा टॉपिक है जिसमें सिर्फ थ्योरी है, फिजिकल chemistry के लिए सिर्फ थ्योरी वाला पोर्शन है, जिस पोर्शन से कभी कोई न्यूमेरिकल नहीं बन सकता, वो पढ़ना जरूरी है एनसीईआरटी से, और उसी के नोट्स बनाने जरूरी है, उसी के नोट्स बनाने बहुत जरूरी है। ठीक है, क्लियर है सबको ये बात? सबको ये बात क्लियर है? तो मैं oxidation number पे आगे बढ़ूं कि भाई oxidation number क्या है। बेटा ये वैसे तो 11 के लिए प्रारंभ बैच है, लेकिन यहां पे जो टॉपिक चल रहा है वो NEET एस्पायरेंट के लिए 11 का हो, ट्वेल्थ का हो, ड्रॉपर का हो, स्पेशली ट्वेल्थ और ड्रॉपर के लिए टॉपिक बहुत इंपॉर्टेंट है। ये टॉपिक जिस तरह से हम पढ़ने वाले हैं, जैसे हम समझने वाले हैं, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। ठीक है, oxidation number तुम्हें इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री में भी काम आएगा, तुम्हें ऑर्गेनिक में भी काम आएगा, इनऑर्गेनिक में भी काम आएगा। हाय बच्चा, क्या हाल चाल है? चलो फिर आगे बढ़े। देखो हमने अभी तक क्या बात कर ली, एक बार क्विक समरी दे देता हूं मैं, जो बच्चे लेट आए हैं, नए आए हैं, कि oxidation number का मतलब है किसी भी मॉलिक्यूल में, किसी भी आयन में जो भी एक अकेले एटम पे चार्ज आता है, चाहे वो रियल हो चाहे इमेजिनरी हो, उस चार्ज को हम लोग बोलते हैं oxidation number. जैसे यहां पे NO3- माइनस में नाइट्रोजन के अकेले एटम पे, ऑक्सीजन के अकेले एटम पे, जो भी एक एक एटम का चार्ज है वही चार्ज oxidation number है। जो हम ऊपर लिखते हैं उसको कहते हैं टोटल चार्ज, उसको कहते हैं टोटल चार्ज। ठीक है, ठीक है, अब इन टोटल चार्ज में अगर एटम अकेला है तो जो चार्ज है वही उसका oxidation number है। अकेले एटम का जो चार्ज है वही तो डेफिनेशन है oxidation number की। बहुत सारे एटम है तो चार्ज आया क्यों? बॉन्ड बनने की वजह से। बहुत सारे एटम है तो चार्ज क्यों आया? Because of bond formation. तो दो टाइप के बॉन्ड में हम पहला बॉन्ड समझ रहे हैं विच इज कोवेलेंट बॉन्ड। कैसे बनता है? इलेक्ट्रॉन की शेयरिंग से। होना क्या चाहिए? इलेक्ट्रॉन की 50-50% शेयरिंग। कैसे? 50-50%। लेकिन एक्चुअली सोचो तो हमेशा एक एटम होगा जिसके न्यूक्लियस के अंदर लालच ज्यादा होगा, जिसी, जिसी बात को हम क्या कहते हैं? इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। इसी बात को हम क्या कहते हैं? इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। तो हम इलेक्ट्रोनेगेटिविटी के थ्रू समझने वाले हैं कुछ बातें। Yes, all in one short note बना के एनसीईआरटी जब पढ़ रहे हो तो बहुत बेस्ट तरीका है। साथ ही साथ एक कलर कोडिंग करते रहो कि ये बात आ चुकी है NEET एग्जाम में, ये बात NEET एग्जाम में आ चुकी है, तो इसको एक अलग से लाल कलर से, पीले कलर से मार्क कर लो, ताकि जब तुम दोबारा से एनसीईआरटी खोल के देखो तो वो बातें सीधे दिख जाए। Yes ion, yes ion, partial positive and negative charge. Yes, partial positive and negative charge. तो जरा देखो, जरा देखो और समझो। मान लेता हूं, मान लेते हैं कि जो बी है उसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ए से ज्यादा है, यानी कोई ऐसी वजह है कि बी का न्यूक्लियस, बी का न्यूक्लियस ए से ज्यादा पावरफुल है। तो इस सिनेरियो में क्या होगा, इस सिनेरियो में क्या होगा जब इनके बीच में कोवेलेंट बॉन्ड बना, ए और बी के बीच में, ए और बी के बीच में कोवेलेंट बॉन्ड बना, दोनों के न्यूक्लियस चाह रहे हैं इलेक्ट्रॉन पे फोर्स लगाना, दोनों के न्यूक्लियस इलेक्ट्रॉन पे फोर्स लगाना चाह रहे हैं, तो जो शेयर्ड इलेक्ट्रॉन है वो एग्जैक्टली बीच में ना रह के थोड़ा सा शिफ्ट हो जाएगा। किसकी तरफ? ज्यादा लालची एटम की तरफ, ज्यादा पावरफुल एटम की तरफ, ज्यादा पावरफुल एटम की तरफ। तो कहीं ना कहीं ए के पास 50% से कम इलेक्ट्रॉन, अब आधा तो नहीं रहेगा, आधा आधा नहीं रहा, और बी के पास 50% से ज्यादा इलेक्ट्रॉन आएँगे। ए के पास 50% से कम और बी के पास बच्चों 50% से ज्यादा इलेक्ट्रॉन आएँगे, राइट? बिल्कुल सही है, partial positive and partial negative. तो जो इलेक्ट्रॉन आए थोड़े से ज्यादा है, और अभी मैंने समझाया इलेक्ट्रॉन आना मतलब निगेटिव चार्ज, तो बी के ऊपर थोड़ा सा एक्स्ट्रा निगेटिव आ जाएगा, बी के ऊपर थोड़ा सा एक्स्ट्रा निगेटिव आ जाएगा, और ए के ऊपर थोड़ा सा कम हो गया इलेक्ट्रॉन, यानी एक्स्ट्रा पॉजिटिव आ जाएगा।
तो तुम समझ ही सकते हो, क्योंकि ये बात समझ ली तो सारे रूल्स समझ में आ जाएंगे। तो जो दस बारह रूल्स पढ़ाए जाते हैं oxidation number निकालने के, कि कभी भी कोवेलेंट बॉन्ड में निगेटिव और पॉजिटिव चार्ज क्यों आ रहा है, because of difference in electronegativity, because of difference in electronegativity. अगर इलेक्ट्रोनेगेटिविटी समान है, बराबर है, तो चार्ज नहीं आएगा। और ऐसे ही बॉन्ड पे हम दिखाते हैं बी के ऊपर निगेटिव, ए के ऊपर पॉजिटिव, लेकिन पूरी तरह से नहीं है, इसलिए पार्शियल, इसलिए पार्शियल। पार्शियल मतलब चार्ज थोड़ा बहुत खिसका है, पूरी तरह से नहीं शिफ्ट हुआ है, थोड़ा बहुत खिसका है, पूरी तरह से शिफ्ट नहीं हुआ है, पूरी तरह से शिफ्ट नहीं हुआ है। क्लियर है सबको बात? क्या सबको ये बात समझ में आ गई? और ऐसे ही कोवेलेंट बॉन्ड को बोला गया पोलर कोवेलेंट बॉन्ड। ऐसे ही कोवेलेंट बॉन्ड को क्या बोला गया? पोलर कोवेलेंट बॉन्ड, कि बॉन्ड में पोलैरिटी आ गई, बॉन्ड में चार्जेस आ गए। तो पहली बात हमने जो समझी है वो ये है कि ऐसा क्यों हुआ, चार्ज आया क्यों। एक बार ये समझ में आ गया चार्ज क्यों आया, तभी तो ये समझ में आएगा कि चार्ज कितना आया, तभी तो ये समझ में आएगा चार्ज कितना आया। सबको क्लियर है बात कि कोवेलेंट बॉन्ड में चार्ज क्यों आता है? फटाफट बताओ, फटाफट बताओ। एलियन क्राइटेरियन फिजिकल हम ही पढ़ा रहे हैं, फिजिकल हम ही पढ़ा रहे हैं। यस बेटा, एनसीईआरटी रीडिंग पे भी बात होगी। फिजिकल Chemistry में अभी ज्यादा जरूरत नहीं पड़ रही है, जैसे जैसे लेवल बढ़ेगा मैं एनसीईआरटी के स्क्रीनशॉट के साथ तुम्हें हर चैप्टर में बताऊंगा कहां पे एनसीईआरटी पढ़ने की जरूरत है, कहां पे एनसीईआरटी पढ़ने की जरूरत है और कहां पे तुम एनसीईआरटी के बिना सिर्फ क्वेश्चन को सॉल्व करके भी फिजिकल Chemistry को हंड्रेड परसेंट सॉल्व कर सकते हो, तुम्हारे NEET एग्जाम हो या जेई एग्जाम हो। चलो देखो, अब आओ तो अब बात कर लेते हैं पहले इलेक्ट्रोनेगेटिविटी की। जनरली हमें पता है कि नॉन मेटल, नॉन मेटल ज्यादा लालची, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का मतलब लालच है, इलेक्ट्रॉन के लिए लालच। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का मतलब इलेक्ट्रॉन के लिए लालच, इलेक्ट्रॉन को अपनी तरफ खींचने का लालच। नॉन मेटल में भी एक कोड है, सारे बच्चों को फोन तो याद रहता है, फोन तो याद रहता है, लेकिन फोन के आगे का याद नहीं रहता। आग लगे इस फोन को, जैसा घर की मम्मियां कहती ना, बस फोन में ही दिमाग है, तो फोन से थोड़ा सा बाहर निकलते हैं। कोड ये है, फोन, फोन को हम ऐसे लिख लेते हैं, गलत स्पेलिंग, फोन पे नकल, क्योंकि आजकल तो ऑनलाइन क्लास हो गई है, नकल बच्चा हर जगह करता है, तो फोन पे नकल मत करो यार, मत करो नकल। बाहर इश्क, ये निब्बा निब्बी कल्चर भी बहुत चल रहा है, बाहर इश्क मत करो, फिर से मत करो, वरना पहलवान भैया जो सूतेंगे ना, जो पिटाई करेंगे तो बहुत गड़बड़ हो जाएगी। तो फोन पे नकल बाहर इश्क पहलवान, ये कोड बहुत सारी जगह काम आएगा, इसलिए अभी से याद कर लो। फोन पे नकल बाहर इश्क पहलवान। फ्लोरीन सबसे ज्यादा electronegative non metal, oxygen nitrogen chlorine लगभग बराबर, नकल यानी नाइट्रोजन क्लोरीन, बाहर यानी ब्रोमीन, इश्क यानी आयोडीन सल्फर कार्बन, पहलवान यानी फास्फोरस और हाइड्रोजन, पहलवान यानी फास्फोरस और हाइड्रोजन। फोन पे नकल मत करो, बाहर इश्क मत करो, पहलवान भैया पीटेंगे। तो ये हो गया इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का ऑर्डर। देखो केस वही है, ए की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी कम है, बी की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी ज्यादा है, बी का लालच ज्यादा है, ए का लालच कम है। ए ने बी के साथ बॉन्ड बनाया, ए ने हो सकता है कहीं दूसरी जगह बी के साथ डबल बॉन्ड बनाया, हो सकता है ए ने बी के साथ दो सिंगल बॉन्ड बनाए, बहुत सारे सिनेरियो हो सकते हैं, ठीक है, या बी ने दो ए के साथ सिंगल बॉन्ड बनाए। ये तीन केस ले लेते हैं अभी हम, ये हमने तीन केस लिया। अब ज्यादा लालची कौन है? बी। तो बी अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन को खींचेगा, यानी थोड़ा सा जो इलेक्ट्रॉन डेंसिटी है, जो इलेक्ट्रॉन का थोड़ा सा जो अमाउंट है वो बी के पास ज्यादा होगा, क्योंकि बी लालची है। शेयर्ड इलेक्ट्रॉन बी के पास अगर ज्यादा होंगे तो बी पे आया एक्स्ट्रा नेगेटिव, ए पे आया एक्स्ट्रा पॉजिटिव। इलेक्ट्रॉन जिधर जाएँगे नेगेटिव, जहाँ से दूर जाएँगे पॉजिटिव, ठीक है। अयान, ऑर्गेनिक जल्दी स्टार्ट होगी। ऑर्गेनिक के लिए जो ड्रॉपर बैच चल रहा है पराक्रम, उसमें अगर तुम देखोगे तो तुम्हें ज्यादा फायदा होगा, क्योंकि उसमें ऑर्गेनिक थोड़ी जल्दी स्टार्ट होगी। इलेवेंथ वाले प्रारंभ बैच में अभी फिजिकल पे पहले फोकस रहेगा, उसके बाद ऑर्गेनिक पे जाएँगे, क्योंकि जब तक इलेवन के बच्चे को पीरियोडिक और केमिकल बॉन्डिंग ना सिखा दें, ऑर्गेनिक में मजा नहीं आएगा। तो इसलिए हम पहले इलेवन के कुछ इंपॉर्टेंट टॉपिक करेंगे, उसके बाद ही इलेवेंथ में ऑर्गेनिक शुरू होगी। तो ऑर्गेनिक के लिए तुम सुबह वाले जो पराक्रम बैच होता है ड्रॉपर का, उसको देख सकते हो। ए और बी का डबल बॉन्ड है तो भी इलेक्ट्रॉन कौन खींचेगा? बी। बी ज्यादा पावरफुल है। बी पे आया पार्शियल नेगेटिव, ए पे आया पार्शियल पॉजिटिव। अभी भी कौन खींचेगा? इलेक्ट्रॉन बी। बी पे आया पार्शियल नेगेटिव, ए पे आया पार्शियल पॉजिटिव। अब देखो यहाँ पे बी ने एक इलेक्ट्रॉन या एक बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन खींचे, यहाँ पे बी ने एक बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन खींचे और यहाँ पे बी ने दो बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन खींचे। तो अगर मैं मान लो इसको डेल्टा टू बोल दूँ, इसको डेल्टा वन बोल दूँ, तो ये बात क्या समझ में आ रही है कि इधर वाला बी ज्यादा लेके बैठा होगा, ये ज्यादा मासूमों का खून पी चुका है, ज्यादा मासूमों को लूटा है इसने, इसने कम को लूटा है, इसने कम को लूटा है। तो यानी जो पहला वाला बी है वो कम निगेटिव है और जो दूसरा वाला बी है वो ज्यादा निगेटिव होगा।
पहला वाला बी बच्चों कम निगेटिव है और दूसरा वाला बी ज्यादा निगेटिव है। तो इस बात का मतलब क्या हुआ? इस बात का मतलब सर ये हुआ कि सिर्फ पार्शियल दिखाना काफी नहीं है, चार्ज को पार्शियल से दिखाना काफी नहीं है, आंशिक चार्ज दिखाना काफी नहीं है, क्योंकि अगर हमने पार्शियल दिखाया तो हम कंपेयर कैसे करेंगे, हम कंपेयर कैसे करेंगे कि किसका चार्ज ज्यादा किसका चार्ज कम। यहीं पे घुसा दिया oxidation number का कॉन्सेप्ट, यहीं पे एंटर करता है oxidation number कि कोई बात नहीं हम ठीक करके देते हैं, oxidation number निकाल लाओ हम ठीक करके देते हैं। कितने बॉन्ड खींच रहा है बी? सर एक बॉन्ड खींच रहा है, एक बॉन्ड खींचा तो ठीक है, इसको नाम दो माइनस एक, इसको नाम दो माइनस एक। कितने बॉन्ड खींच रहा है सर? दो बॉन्ड खींच रहा है, दो बॉन्ड खींच रहा है, ठीक है, इसको नाम दो माइनस दो। तो oxidation number in covalent bond क्या दिखाता है? माइनस का मतलब लालच दिखा रहा है, कौन खींच रहा है। माइनस क्या दिखा रहा है? लालच। और जो मैग्नीट्यूड है वो दिखा रहा है कितने बॉन्ड से खींच रहा है, वो दिखा रहा है कि कितने बॉन्ड से खींच रहा है। कौन फटाफट बताओ यार, सबको ये बात समझ में आई या नहीं आई? फटाफट मुझे बता दो सबको ये बात समझ में आई या नहीं आई। इसी तरह अगर तुम ए को देखोगे, ए की तरफ से एक बॉन्ड चला गया तो ए को क्या बोलेंगे? यहां पे प्लस एक, कि प्लस मतलब ए से इलेक्ट्रॉन खींचे, प्लस का मतलब ए से इलेक्ट्रॉन खींच गए, और एक का मतलब एक बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन, एक का मतलब एक बॉन्ड के इलेक्ट्रॉन। यहां पे देखें तो दो बॉन्ड के खींचे तो प्लस दो, प्लस दो। तो जब भी तुम किसी कोवेलेंट बॉन्ड में oxidation number निकालते हो, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी को समझो, जो ज्यादा पावरफुल है वो खींचेगा, जो खींचेगा वो माइनस, जिससे खींचेगा वो प्लस, जितने बॉन्ड को खींचेगा उतना माइनस, जितने बॉन्ड खींचेंगे उतना प्लस। अब इसका मैं तुम्हें एक रियल एग्जांपल दिखाता हूं। अभी तक तो ए और बी मान के कर रहे थे, पहले मुझे बता दो फटाफट सबको ये बात क्लियर हुई क्या? सबको ये बात क्लियर हो गई है? तो अब हम इसका देखते हैं एक रियल एग्जांपल। अब हम इसका देखते हैं एक रियल एग्जांपल। छोटा सा मॉलिक्यूल H2O, छोटा सा मॉलिक्यूल CO2। बच्चों अभी ये डाउट बीच में मन, मन में मत लाना कि सर हमें कैसे पता चलेगा कहां पे क्या स्ट्रक्चर है, वो तुम केमिकल बॉन्डिंग में सीख लोगे। अभी के लिए जिन स्ट्रक्चर को तुम पहले से जानते हो या जो स्ट्रक्चर तुम्हें पता है उनमें ये काम करोगे, बाकी जिनमें नहीं पता उनके लिए हम दूसरा जुगाड़ देखेंगे। इलेक्ट्रोनेगेटिविटी देखो, ऑक्सीजन हाइड्रोजन में ऑक्सीजन बहुत पावरफुल, हाइड्रोजन बहुत पीछे। कौन खींचेगा? ऑक्सीजन। तो बॉन्ड पे लगाओ एक एरो, जिससे खींचे उस पे प्लस, जिसने खींचा उस पे माइनस, जिससे खींचा उस पे प्लस, जिसने खींचा उसने माइनस। कितने बॉन्ड खींचे? माइनस एक, कितने खींचे? प्लस एक। दूसरा बॉन्ड देखते हैं, ओ खींचेगा, ज्यादा निगेटिव है एच से, ओ ने खींचा तो एक और माइनस एक ले लिया, एच से खींचा तो एक और प्लस वन। तो H2O में हम बोल सकते हैं कि भाई दोनों एच पे प्लस वन ही है। हमेशा एक एटम का बताते हैं oxidation number एक एटम का।
और ऑक्सीजन पे टोटल चार्ज माइनस टू। तो हम oxidation number में एक एटम का टोटल चार्ज बताते हैं, एक एटम का टोटल चार्ज बताते हैं। दूसरे केस में आओ, दूसरे केस में आओ, कार्बन ऑक्सीजन में ऑक्सीजन खींचेगा, दो बॉन्ड खींचे तो माइनस का टू, दो बॉन्ड चले गए दूर तो प्लस का दो। बहुत सिंपल सा रूल है भाई oxidation number का, स्ट्रक्चर अगर पता है, जिसकी तरफ इलेक्ट्रॉन गए माइनस, जिससे दूर गए प्लस, हर बॉन्ड को देखते जाओ। कार्बन ऑक्सीजन में ऑक्सीजन ने खींचा माइनस टू, कार्बन पे प्लस टू, तो सीओ टू में दोनों ऑक्सीजन पे माइनस टू का ही आ रहा है तो एक साथ लिख लो, कार्बन पे प्लस फोर, ये बन गया oxidation number. ये क्या बन गया? Oxidation number. Yes, correct, correct, सबको क्लियर है? फटाफट SO3 में मुझे खुद बताओ, SO3 में मुझे बताओ सल्फर पे कितना oxidation number आएगा। सारे बच्चे बताएंगे कि भाई SO3 में सल्फर पे कितना oxidation number आएगा, SO3 पे यार सल्फर में कितना oxidation number आएगा। ये बहुत खास स्ट्रक्चर है तो इसके एग्जाम्पल के बिना तो काम ही नहीं होता है। फिर से मैं बोलूंगा स्ट्रक्चर हम, स्ट्रक्चर हम बनाना सीख लेंगे। अभी स्ट्रक्चर तुम्हें दिया जा रहा है, अभी तुम्हें स्ट्रक्चर दिया जा रहा है, स्ट्रक्चर बनाना हम आगे सीख लेंगे। तो फटाफट यार मुझे बताओ SO3 में सल्फर पे कितना oxidation number है, SO3 में बच्चों सल्फर पे कितना oxidation number है, फटाफट बताओ। तब तक मैं क्रोमियम की बात करता हूं। क्रोमियम मेटल है, क्रोमियम मेटल है, मेटल की इलेक्ट्रोनेगेटिविटी लालच हमेशा कम है, ये साधु इंसान है, ये लालची इंसान है, है ना। तो यहां पे क्रोमियम और ऑक्सीजन में ज्यादा नेगेटिव ऑक्सीजन, कौन खींचेगा? ऑक्सीजन खींचेगा। कितने बॉन्ड खींचे? दो बॉन्ड, तो माइनस का टू, दो बॉन्ड खींचे तो प्लस का टू। कौन खींचेगा? ऑक्सीजन खींचेगा, माइनस का एक प्लस का एक। कौन खींचेगा सर? ऑक्सीजन खींचेगा, एक खींचा माइनस का एक प्लस का एक। कौन खींचेगा? ऑक्सीजन खींचेगा सर, माइनस एक प्लस एक। बॉन्ड बस काउंट करने हैं, सिर्फ और सिर्फ बॉन्ड काउंट करने हैं। कौन खींचेगा? ऑक्सीजन खींचेगा, माइनस एक प्लस एक। ऑक्सीजन ऑक्सीजन में कौन खींचेगा भाई? ये तो दोनों समान हो गए, दोनों बाहुबली आ गए, दोनों एक दूसरे को थप्पड़ मार के भेज देंगे, तो यहां पे तो कोई नहीं खींच पाएगा। दोनों ऑक्सीजन बराबर, कोई नहीं खींचेगा, बराबर है तो कोई नहीं खींचेगा। तो अगर देखें, अब मैंने O5 नहीं लिखा क्योंकि एक ऑक्सीजन है जिसपे टोटल चार्ज माइनस का टू आ रहा है, एक दो तीन चार ऐसे ऑक्सीजन है जिसपे टोटल चार्ज माइनस का एक आ रहा है। तो अगर एक ही एलिमेंट के एटम अलग अलग सिनेरियो में है तो उनको अलग अलग दिखा दो। चार ऑक्सीजन माइनस वन वाले थे तो उनको अलग से दिखा दिया, एक ऑक्सीजन माइनस टू वाला था तो उसको अलग से दिखा दिया। क्रोमियम पे देखें तो plus two plus one plus four plus five plus five, यानी क्रोमियम पे टोटल चार्ज आ गया प्लस सिक्स।
स्ट्रक्चर से oxidation number निकालोगे कभी भी गलत नहीं आएगी। स्ट्रक्चर से अगर oxidation number निकालोगे तो कभी भी गलत नहीं आएगी, आ ही नहीं सकती है। लिख के ले लो, गारंटी ले लो। सल्फर को देख लेते हैं। ऑक्सीजन ज्यादा इलेक्ट्रोनेगेटिव, ऑक्सीजन खींचेगा माइनस टू प्लस टू, ऑक्सीजन खींचेगा माइनस टू प्लस टू, ऑक्सीजन खींचेगा माइनस टू प्लस टू। तो सल्फर पे दो दो चार दो छह, सारे ऑक्सीजन पे माइनस टू है, तो ये बन गया SO3 में सबकी oxidation number, SO3 में सबकी oxidation number. तो अगर तुम बच्चों स्ट्रक्चर बना ले गए, अगर स्ट्रक्चर को सही से बना ले गए, तो oxidation number निकालना बाएं हाथ का खेल हो जाएगा। Oxidation number निकालना हमारे लिए बाएं हाथ का खेल होगा। उम्मीद करता हूं सबको कोवेलेंट बॉन्ड का सिनेरियो समझ में आया। स्ट्रक्चर बनाना हम आगे सीखेंगे, बट अगर स्ट्रक्चर बना हुआ है तो सबको समझ में आ गया कि भाई हम कोवेलेंट बॉन्ड में oxidation number कैसे निकाल सकते हैं। बहुत सिंपल सा फंडा है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस याद होना चाहिए, किसकी ज्यादा किसकी कम, और हर एक बॉन्ड के लिए एक oxidation number. एक बॉन्ड है तो मैग्नीट्यूड वन, दो बॉन्ड है तो मैग्नीट्यूड दो, तीन बॉन्ड है तो मैग्नीट्यूड तीन, तीन बॉन्ड है तो मैग्नीट्यूड तीन। एक मैं तुम्हें एक और एग्जांपल दिखाता हूं ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल में, क्योंकि ऑर्गेनिक में तुम्हारे लिए स्ट्रक्चर बनाना ज्यादा आसान होगा। यह है हमारे सबका पसंदीदा अल्कोहल, सबका पसंदीदा अल्कोहल है ना, C H three C H two O H, ethyl alcohol, ethyl alcohol, yes yes correct. Carbon hydrogen में हाइड्रोजन नॉन मेटल में सबसे फुत-, सबसे बेकार नॉन मेटल है, सबसे वीक नॉन मेटल है। तो हाइड्रोजन कार्बन में ज्यादा नेगेटिव कार्बन, हाइड्रोजन नेगेटिव कार्बन में ज्यादा नेगेटिव कार्बन, तो कार्बन खींच लेगा भाई माइनस एक प्लस एक, माइनस एक प्लस एक, माइनस एक प्लस एक। कार्बन कार्बन में कोई नहीं खींच पाएगा, कार्बन कार्बन में तो दोनों बराबर के हैं, कोई नहीं खींच पाएगा। कार्बन हाइड्रोजन में फिर से कौन खींचेगा? कार्बन प्लस एक माइनस एक। कार्बन हाइड्रोजन में कौन खींचेगा? कार्बन प्लस एक माइनस एक। कार्बन ऑक्सीजन में कौन खींचेगा? ऑक्सीजन। यहां पे ज्यादा पावरफुल ऑक्सीजन है। हर बॉन्ड के लिए एक एरो बनाओ और चार्ज लगा दो, चार्ज साथ साथ लगाओ, बाद में सोचोगे तो गड़बड़ हो जाएगी। माइनस एक प्लस एक, जिधर की तरफ एरो उधर माइनस, उसके अपोजिट प्लस, जिधर की तरफ एरो उधर माइनस, उसके अपोजिट प्लस। ऑक्सीजन हाइड्रोजन में कौन खींचेगा? ऑक्सीजन माइनस एक प्लस एक। देखो C H three C H two O H, इस कार्बन पे एक दो तीन, तीन माइनस, इस पे भी प्लस, इस पे भी प्लस, इस पे भी, सब पे प्लस वन। इस कार्बन पे माइनस दो प्लस एक ले दे के बचा माइनस एक, ले दे के बचा माइनस एक, दोनों हाइड्रोजन पे प्लस वन, दोनों हाइड्रोजन पे प्लस वन। ऑक्सीजन पे माइनस एक माइनस एक ले दे के बचा माइनस दो, माइनस एक माइनस एक ले दे के बचा माइनस दो, और हाइड्रोजन पे ले दे के बचा प्लस एक, हाइड्रोजन पे ले दे के बचा प्लस एक। तो चाहे ऑर्गेनिक मॉलिक्यूल हो चाहे इनऑर्गेनिक मॉलिक्यूल हो, स्ट्रक्चर से oxidation number निकालना सबसे ज्यादा आसान है। स्ट्रक्चर से oxidation number निकालना सबसे ज्यादा आसान है। क्या सबको ये बात समझ में आ गई? क्या सबको ये बात समझ में आ गई? यस यस, सबको ये बात समझ में आ गई है? तो फटाफट यार मुझे एक थम्स अप दे दो और मुझे बता दो कि ये बात सबको समझ में आ गई है और बहुत आसान लगेगा oxidation number निकालना। दूसरे टाइप के बॉन्ड पे आते हैं। अब आते हैं दूसरे टाइप के बॉन्ड पे जिसका नाम है आयोनिक बॉन्ड। क्या नाम है? Ionic bond. आयोनिक बॉन्ड का मतलब क्या है? एक ऐसा बॉन्ड जो बनता है इलेक्ट्रॉन के ट्रांसफर से। यूजुअली आयोनिक बॉन्ड बनता है एक मेटल धातु और एक नॉन मेटल अधातु एटम के बीच में। एक मेटल और एक नॉन मेटल एटम के बीच में आयोनिक बॉन्ड बनता है। Thank you Shivam, thank you very much. बच्चों को पढ़ते हुए देख के जितनी खुशी होती है उससे ज्यादा खुशी कहीं नहीं हो सकती है। तो आयोनिक बॉन्ड की कहानी को यहां समझिए। टेंथ में भी सीखा था, सोडियम और क्लोरीन। तो सोडियम भाई एक इलेक्ट्रॉन देता है और बना लेता है Na प्लस, और वही एक इलेक्ट्रॉन Cl ले लेता है, इसीलिए ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन बोलते हैं। मेटल इलेक्ट्रॉन लूज करता है और नॉन मेटल इलेक्ट्रॉन गेन करता है, और Cl इलेक्ट्रॉन लेके बना लेता है Cl माइनस, Na प्लस और Cl माइनस, ये दोनों ने जुड़ के क्या बनाया? NaCl। ये दोनों ने जुड़ के क्या बनाया? NaCl। तो अगर मैं इस बॉन्ड के फॉर्मेशन को देख लूं, या मैं बस इतना देख लूं कि ये एक्चुअल में Na और Cl आयन से बना है, Na और Cl आयन से बना है, और oxidation number की डेफिनेशन क्या कहती है? oxidation number की, oxidation number की डेफिनेशन कहती है एक अकेले एटम का चार्ज, एक अकेले एटम का चार्ज। तो भाई अकेले सोडियम पे प्लस एक है, अकेले Cl पे माइनस एक है, यही नंबर बन गया oxidation number, यही बन गया इनका oxidation number, यही क्या बन गया इनका oxidation number. क्या सबको ये बात समझ में आई? तो आयोनिक बॉन्ड में बहुत आसान तरीका, कोवेलेंट बॉन्ड से भी आसान है, उसको आयोनाइज कर दो, आयोनिक बॉन्ड को आयोनाइज कर दो, तुम्हें अपने आप दिख जाएगा कि कहां पे कौन सा चार्ज आया है, कहां पे कौन सा चार्ज आया है।
अगर किसी बच्चे को, क्योंकि जो इलेवेंथ में नए नए आते हैं उनको आयोनाइज करने में दिक्कत आती है, और फिर होता ये वो सीखते नहीं है, वो तरीका सीखते नहीं है, और फिर ड्रॉपर के बच्चे तक को ये दिक्कत रहती है, आयोनाइज ही नहीं कर पाते ढंग से। Na प्लस को कहीं Na टू प्लस लिख देंगे, कहीं Mg टू प्लस Mg प्लस लिख देंगे, आयोनाइज करने में गलती। तो आयोनाइज देखो कैसे करना है, हमेशा वैलेंसी क्रॉस होती है, यानी ये जो एक्स और वाई है जो वैलेंसी से आया है, तो एक्स क्या बता रहा है कि हमारे पास ए के एक्स आयन है, बी वाई का मतलब वाई आयन है बी के। पहले तो ये समझो, एक्स आएगा ए के आगे, वाई आएगा बी के आगे। अब जो बी के नीचे लिखा है वो ए की वैलेंसी है क्योंकि वैलेंसी क्रॉस हुई, और जो एक्स के नीचे लिखा है, ए के नीचे लिखा है, वो बी की वैलेंसी है। यानी जो भी नंबर अलग-अलग लिखा है क्रॉस कर दो उसको, जिसके नीचे का नंबर है वो बगल वाले की वैलेंसी। तो ए की वैलेंसी हो गई वाई, बी की वैलेंसी हो गई एक्स। ए की वैलेंसी हो गई वाई, बी की वैलेंसी हो गई एक्स, और ए पे या जो पहले लिखा है उसके चार्ज को कैटायन मानते हैं और बाद वाले को एनायन। पहले वाले को कैटायन और बाद वाले को एनायन। जैसे देखो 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 देखो, MgCl2 है बच्चों, यहां से टूटेगा। कितने मैग्नीशियम है सर? एक। कितने Cl है सर? दो। पहले तो ये समझ लेते हैं, एक मैग्नीशियम है, दो Cl है, एक मैग्नीशियम है और दो Cl है। अब मैग्नीशियम के लिए जो Cl के नीचे लिखा है वो मैग्नीशियम का चार्ज, और जो मैग्नीशियम के नीचे लिखा है वो Cl का चार्ज। पहला वाला कैटायन, बाद वाला एनायन। तो डायरेक्टली पता चला भाई कि एक मैग्नीशियम एटम पे प्लस दो का चार्ज है और एक Cl एटम पे माइनस वन का चार्ज है। एक मैग्नीशियम एटम पे प्लस दो का चार्ज है और एक Cl एटम पे माइनस वन का चार्ज है, और वही चार्ज बन गया इनकी वैलेंसी, वही चार्ज बन गया इनकी ऑक्सीडेशन संख्या, वही चार्ज बन गया oxidation number. तो आयोनिक में बस आयोनाइज कर दो। आयोनिक मॉलिक्यूल के लिए मेटल नॉन मेटल का मॉलिक्यूल है तो वहीं से तोड़ दो, वहीं से तोड़ दो। नॉन मेटल नॉन मेटल है, स्ट्रक्चर बना दो। नॉन मेटल नॉन मेटल है तो स्ट्रक्चर बना लो क्योंकि कोवेलेंट बॉन्ड होगा। मेटल नॉन मेटल है तो ब्रेक कर दो, मेटल नॉन मेटल है तो ब्रेक कर दो। क्लियर है सबको? क्या सबको ये बात समझ में आई? जैसे एक और एग्जांपल देखूं, थोड़ा सा और लेवल ऊपर कर देते हैं एग्जांपल का। Na3PO4 टूटेगा कहां से? Na और P के बीच में से, क्योंकि ये तो नॉन मेटल है, कोवेलेंट बॉन्ड होगा। अब एक N, तीन Na है, एक PO4, तीन Na है और एक PO4 है।
Na के नीचे का तीन PO4 की वैलेंसी, PO4 पूरा, ये चार मत सोचना, ये पूरा PO4 एक है, तो इस पूरे का जो एक है वो Na की वैलेंसी। पहला वाला पॉजिटिव, दूसरा वाला निगेटिव। जो पहले लिखा है वो पॉजिटिव, यस, इसकी टोपी उसके सर, उसकी टोपी इसके सर, बिल्कुल सही बात है, इसकी टोपी उसके सर और उसकी टोपी इसके सर। बहुत बढ़िया शिवम, बहुत बढ़िया। तो Na की तो oxidation number देखो सीधे मिल गई, कितनी मिल गई? Na की oxidation number तो सीधे सीधे मिल गई प्लस एक। Na की oxidation number सीधे सीधे मिल गई प्लस का एक। सर PO4 में क्या करें? सर PO4 में क्या करें? PO4 में तो बहुत सारे एटम है, बहुत सारे एटम है, तो या तो इसके लिए रूल यूज करेंगे जो अभी सीखेंगे आगे, या तो रूल से निकालेंगे, या इसका स्ट्रक्चर पता होगा। एक बार स्ट्रक्चर पता चल गया तो मुझे लगता है कि तुम्हें स्ट्रक्चर वाला तरीका हमेशा आसान लगेगा। स्ट्रक्चर में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी का डिफरेंस देख लो, जिसपे पॉजिटिव नेगेटिव फिर टोटल चार्ज बता लेंगे। तो जहां भी कोवेलेंट बॉन्ड आएगा या तो स्ट्रक्चर या रूल, जहां भी आयोनिक बॉन्ड आएगा आयोनाइज, जहां भी आयोनिक बॉन्ड आएगा आयोनाइज। और कैसे आयोनाइज करना है सर? कैसन आयोनाइज करना है? इसकी टोपी उसके सर, उसकी टोपी इसके सर। जैसे देखो, मुझे आयरन की oxidation number बताओ इस मॉलिक्यूल में, इस मॉलिक्यूल में मुझे आयरन की oxidation number बताओ, मुझे जिंक की oxidation number बताओ इसमें, जिंक की oxidation number, मुझे क्रोमियम की oxidation number बता दो इसमें, क्रोमियम की oxidation number, मुझे मैंगनीज की oxidation number बता दो इसमें। ये चार oxidation number बच्चों मुझे फटाफट बता दो, ये चार oxidation number फटाफट बच्चों। आप पेन देखो, फिजिकल chemistry में जब तक आप पेन नहीं चलाओगे, कहानी सुनोगे अगले दिन भूल जाओगे। तो जब तक फिजिकल chemistry में पेपर पे लिखा नहीं जाएगा, पेन नहीं चलेगा, क्वेश्चन सॉल्व नहीं होंगे, तब तक दिक्कतें आती रहेंगी, तब तक दिक्कतें आती रहेंगी। तो कहानी सुन के काम नहीं चलेगा, मेहनत करवाऊंगा तुमसे और तुम्हें करनी पड़ेगी, मेहनत करनी पड़ेगी। मेहनत करने से कुछ बच्चे कतरा जाते हैं, तो वहां कहीं ना कहीं थोड़ी गड़बड़ हो जाती है। आयोनाइज कहां से करेंगे? यहां से। आयोनाइज कहां से करेंगे? मेटल नॉन मेटल के बीच से, मेटल नॉन मेटल के बीच से, मेटल नॉन मेटल के बीच से। कैसे करेंगे? दो इसके ऊपर, तीन इसके ऊपर, तो ये मिलेगा दो Fe, तीन सल्फेट, Fe के ऊपर प्लस थ्री, सल्फेट के ऊपर माइनस टू। तो Fe की oxidation number कितनी आ गई? प्लस थ्री। Fe की oxidation number कितनी आ गई? प्लस थ्री। यस यस, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया शिवम, बहुत बढ़िया। जिंक में देखो, एक जिंक, दो NO3, जिंक के नीचे का एक, NO3 के ऊपर कुछ नहीं लिखा तो एक मान लेते हैं, कुछ नहीं लिखा है नीचे तो एक मानते हैं। NO3 पूरे के नीचे कितना है? दो, वो जिंक के ऊपर जाएगा। NO3 को एक पार्टिकल, एक एंटिटी मानो। यस शिवम, बहुत बढ़िया शिवम जी, बहुत बढ़िया। ऐसे ही छोटे छोटे चीजें सीख के, छोटी छोटी चीजें सीख के बड़े बड़े क्वेश्चन गिराए जाते हैं। किसी भी क्वेश्चन का सोल्यूशन देखो तो दो लाइन में सॉल्व होता है। इवन एडवांस लेवल का क्वेश्चन अगर तुम सोल्यूशन देखोगे दो से तीन लाइन में होता है। तो क्वेश्चन में सोल्यूशन नहीं है डिफिकल्ट, कॉन्सेप्ट बेसिक, बहुत सिंपल सी बातें बहुत बड़े बड़े रिजल्ट पे आ जाती हैं। बहुत सिंपल सी बातें बहुत बड़े बड़े रिजल्ट पे आती हैं। यहां भी देखेंगे तो Mn है दो, ऑक्सीजन है सात, ऑक्सीजन के ऊपर माइनस दो, Mn के ऊपर प्लस सात। तो हम डायरेक्टली आयोनिक कंपाउंड में आयोनाइज करके oxidation number निकाल सकते हैं। आयोनिक कंपाउंड में डायरेक्टली आयोनाइज करके oxidation number को निकाला जा सकता है। क्या सबको ये बात समझ में आई? क्या सबको ये बात समझ में आ गई? तो देखो ये दो बहुत बेसिक सी बातें हैं कि कोवेलेंट बॉन्ड में oxidation number क्यों आई, कैसे आई, आयोनिक बॉन्ड में oxidation number क्यों आई और कैसे आई। अब सर ये सवाल उठेगा और उठना भी चाहिए, ये सवाल उठेगा और उठना भी चाहिए कि सर हर जगह हम स्ट्रक्चर तो बना नहीं पाएंगे, हर जगह हम स्ट्रक्चर तो बना नहीं पाएंगे, हो सकता है हम हर जगह आयोनाइज भी ना कर पाए, तब क्या किया जाए? तब बेटा काम आएंगे ये रूल्स। कुछ जो बातें सीखी उन्हीं बातों को रूल्स में बदल देते हैं। जैसे देखो बहुत सिंपल सी हर बात का लॉजिक निकालेंगे तो रूल्स तुम्हें याद हो जाएंगे, हर एक रूल का हम लॉजिक निकालेंगे तो रूल तुम्हें याद हो जाएंगे। कैसे याद होंगे देखो, पहला रूल क्या कहता है, पहला रूल, ये सारे रूल्स एनसीईआरटी में लिखे हैं। Oxidation number of element in free state, कोई भी एलिमेंट अगर अपनी फ्री स्टेट में है, अपने फ्री फॉर्म में है, तो उसकी oxidation number हमेशा जीरो होती है, उसकी oxidation number हमेशा जीरो होती है। ये है हमारा रूल नंबर वन, ये है हमारा रूल नंबर वन। क्या कहता है देखो, हाइड्रोजन मॉलिक्यूल, ऑक्सीजन का मॉलिक्यूल, फॉस्फोरस का मॉलिक्यूल, सल्फर का मॉलिक्यूल, सोडियम का मॉलिक्यूल, फ्री स्टेट मतलब मॉलिक्यूलर फॉर्म, फ्री स्टेट का मतलब मॉलिक्यूलर फॉर्म, Cl2 का मॉलिक्यूल। मैं तुम्हें इसका स्ट्रक्चर चलो दिखा भी देता हूं, P4 का। एक और लिख दूं यहां पे फ्लोरीन, क्योंकि फ्लोरीन बहुत काम की चीज है।
ऐसा स्ट्रक्चर होता है P4 का। चार फॉस्फोरस है और सब आपस में जुड़े हुए हैं, सब आपस में जुड़े हुए हैं। लेकिन देखो जुड़े कौन है, सारे पी एटम एक ही जैसे तो हैं। कोवेलेंट बॉन्ड वाली बात सोच लो, सारे पी एटम सर एक ही जैसे तो हैं, कोई भी एक से ज्यादा ना बलवान है ना कमजोर है, सब बराबर की भागीदारी करेंगे, सब बराबर का फोर्स लगाएँगे, तो कोई चार्ज आएगा ही क्यों, कोई भी चार्ज आएगा ही क्यों? चार्ज तो तब आता है ना जब कोवेलेंट बॉन्ड में इलेक्ट्रोनेगेटिव डिफरेंस हो। अकेला एटम है, कोई चार्ज नहीं है, तो अकेले एटम पे तो चार्ज है ही नहीं, तो उसकी oxidation number भी कितनी हो गई, जीरो। सारे एटम सल्फर के हैं, सब बराबर से खींचेंगे, कोई चार्ज नहीं आएगा। सारे एटम फ्लोरीन के हैं, सब बराबर से खींचेंगे, सब बराबर से खींचेंगे। तो ये जो पहला रूल लिखा होता है ये एक्चुअल में कोवेलेंट बॉन्ड वाली ही बात है। अगर सेम एटम आ गए, सेम एटम आ गए तो जीरो ही तो आएगा, है ना? हाँ शिवम, नहीं सर जीरो होगा, नहीं होगा या जीरो होगा, जीरो नहीं होगा या जीरो होगा, क्या कह रहे हो शिवम? अगर एक एलिमेंट अपनी फ्री स्टेट में है तो जीरो ही होगा। फ्री स्टेट, आयोनिक स्टेट की बात अलग है, फ्री स्टेट है तो जीरो ही होगा। लॉजिकली सोचो, कोई भी रूल लॉजिक से ऊपर नहीं है, कोई भी रूल लॉजिक से ऊपर कभी नहीं होगा। और लॉजिक वही है जो अभी हमने सीख के आए, लॉजिक वही है जो अभी हम सीख के आए। दूसरा रूल बहुत बेसिक सी बात, अगर कोई भी मोनोएटॉमिक आयन है, मोनोएटॉमिक का मतलब एक एटम वाला, यस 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 बिल्कुल सही, कोई भी अगर मोनोएटॉमिक है, मोनोएटॉमिक मतलब एक एटम वाला आयन, तो मोनोएटॉमिक आयन के लिए बच्चों जो उसका चार्ज है वही चार्ज क्या बन जाता है, oxidation number. और ये भी तो बेसिक सी डेफिनेशन की बात है, एक अकेले एटम पे जो भी चार्ज आएगा वो उसका oxidation number होगा। इसी को रूल नंबर टू कहा गया, इसी को रूल नंबर टू कहा गया। देखो कोई भी अकेला आयन लिख लो, कोई भी अकेला आयन, तो सीधी सी बात है, आयरन की oxidation number मतलब आयरन पे कितना चार्ज है, तो आयरन के एक एटम पे कितना चार्ज है, प्लस थ्री। आयरन के एक एटम पे कितना चार्ज है, प्लस थ्री। सीएल के एक एटम पे कितना चार्ज है, माइनस वन। कैल्शियम के एक एटम पे कितना चार्ज है, प्लस टू। तो ये दूसरा रूल भी लॉजिक से आया यार, दूसरा रूल भी लॉजिक से आया है। तीसरे रूल पे आते हैं, तीसरे रूल पे आते हैं, अगर मैं सबकी oxidation number को जोड़ दूँ, अगर मैं सबकी oxidation number को जोड़ दूं, ठीक है, सबकी oxidation number को जोड़ दूं तो क्या वो टोटल चार्ज के बराबर आना चाहिए, नहीं आना चाहिए? टोटल चार्ज का भैया मतलब ही तो है, टोटल का मतलब ही है सबका जुड़ा हुआ और अकेले का चार्ज oxidation number. तो अगर मैं सबके अकेले अकेले चार्ज को जोड़ दूं तो क्या वो टोटल चार्ज के बराबर आएगा या नहीं आएगा? क्या वो टोटल चार्ज के बराबर आएगा या नहीं आएगा? बेटा chemistry जो भी क्लास का टाइम टेबल है वो कम्युनिटी पोस्ट में हर वीक में तुम्हें मिल जाएगा। Chemistry की क्लास जो हम 11 के टॉपिक कर रहे हैं वो ऑल्टरनेट डेज पे शाम को चार बजे होती है। जो भी हम टॉपिक कर रहे हैं यहाँ पे वो ऑल्टरनेटिव डेज पे शाम को चार बजे होती है Chemistry की क्लास। और जो हम ट्वेल्थ के टॉपिक कर रहे हैं, ट्वेल्थ के और ड्रॉपर के लिए जो एक साथ कर रहे हैं, मतलब तुम इलेवन का भी तैयार कर सकते हो, ट्वेल्थ का भी पैरेलल तैयार कर सकते हो। तो ट्वेल्थ के टॉपिक उन्हीं ऑल्टरनेट डेज पे सुबह ग्यारह बजे होती है, सुबह ग्यारह बजे होती है, ठीक है रफीक? तो इलेवन ट्वेल्थ का पैरेलल तैयार कर सकते हो। तो ये चीज अभी तो पीछे देखी थी, ये चीज अभी तो यहां पे देखी थी। देखो नाइट्रेट में अगर मैं सबके चार्ज को जोड़ूं तो वो टोटल चार्ज ही तो आएगा। वाटर में मैं सबके चार्ज को जोड़ूं तो टोटल चार्ज तो आएगा, चाहे टोटल चार्ज जीरो हो, चाहे टोटल चार्ज माइनस वन हो, चाहे टोटल चार्ज प्लस हो। हाँ तो बेटा अगर तुम ड्रॉपर में हो तो मैं तो ये सजेस्ट करूंगा कि एक दिन में इलेवन ट्वेल्व के पैरेलल टॉपिक पढ़ो और एक दिन जो तुम्हें फ्री मिला उसमें तुम क्वेश्चन प्रैक्टिस करो, ठीक है। एक दिन में तुम, एक दिन में तो आ, तुम क्वेश्चन की प्रैक्टिस करो और एक दिन में तुम इलेवन ट्वेल्व के पैरेलल टॉपिक पढ़ो। तो इससे ना बैकलॉग क्रिएट होगा और तुम्हारी तैयारी भी बहुत सही टाइम पे पूरी हो जाएगी, बहुत सही टाइम पे पूरी हो जाएगी। जैसे यहां पे मान लो मैं लिखूं एन एच थ्री, नाइट्रोजन की oxidation number एक्स, हाइड्रोजन की वाई, तो एक्स वाला एक एटम, बस इतना एक बात बहुत ध्यान से सुनना, जो भी हम oxidation number लिखते हैं वो एक एटम की है, तीन एटम है तो यानी तीन बार वाई वाला चार्ज मिलेगा, तो three times Y is equal to total charge कितना है जीरो, टोटल चार्ज कितना है जीरो। अगर मैं लिखूं मान लो अमोनियम, या मान लो मैं यहां पे लिख लेता हूं सल्फेट, अगर सल्फर की मैं ए मान रहा हूं, ऑक्सीजन की बी मान रहा हूं, तो इसका मतलब सल्फर एक है ए वाला और बी वाले चार एटम हैं, इन सबको जोड़ने पे आना चाहिए माइनस टू। बहुत काम का रूल है भाई ये, ये रूल नंबर थ्री बहुत काम का है। क्यों? क्योंकि अगर मुझे एक का पता होगा तो दूसरे का निकाल लूंगा, अगर एक का पता होगा तो दूसरे का निकाल लूंगा, हाइड्रोजन पता है तो नाइट्रोजन निकाल लूंगा, सल्फर पता है तो ऑक्सीजन। तो इस रूल की मदद से हम बहुत बार oxidation number निकाला करेंगे। तो पहले तीन रूल तो समझ लिए, और पहले तीन रूल अगर तुमने समझ लिए तो ध्यान से देखो सारे रूल लॉजिकल हैं, ऐसा नहीं है कि अलग से आए हैं, किसी अलग से दुनिया के हैं। चौथे रूल पे आते हैं, चौथे रूल पे इसको मैं प्यार से बोलता हूं ऑलवेज केस।
चौथे रूल को मैं प्यार से बोलता हूं ऑलवेज केस। देखो, सबसे पहले एल्कली मेटल्स, उसके बाद alkaline earth metals, group number one, group number two, पूरा का पूरा ग्रुप नंबर वन, पूरा का पूरा ग्रुप नंबर टू। फिर कहते हैं एल्यूमिनियम, एल्यूमिनियम किसमें? ग्रुप नंबर थ्री में, लेकिन सिर्फ एल्यूमिनियम और फ्लोरीन एक कंपाउंड में। कंपाउंड में क्यों लिखा? क्योंकि भैया अगर फ्री स्टेट होगा तब तो सबका जीरो होगा। फ्री स्टेट में तो कोई सोचना ही नहीं, सबकी oxidation number कितनी होगी? जीरो होगी। फ्री स्टेट में सबकी oxidation number जीरो होगी। एल्कली मेटल यानी लिथियम, लीना की रब से फरियाद, lithium, sodium, potassium, rubidium, caesium, francium. Alkaline earth metal यानी बेटा मांगे कार स्कूटर बाप राजी, बेटा मांगे कार स्कूटर बाप राजी। ग्रुप वन के जितने भी मेटल हैं उनके पास एक इलेक्ट्रॉन है। ग्रुप वन के जितने भी मेटल हैं इनके पास एक इलेक्ट्रॉन है, और ये मेटलों में सबसे अच्छे मेटल हैं, सबसे इधर आते हैं पीरियोडिक टेबल में। तो सबसे अच्छे मेटल अगर है तो इनकी oxidation number तो हमेशा प्लस की ही होगी। सबसे अच्छे मेटल मतलब तुरंत दे देंगे, इनके पास तुम गए भी नहीं, बस इन्हें एहसास हुआ कि हाँ कोई इलेक्ट्रॉन मांगना है ले जाओ ले जाओ, कोई इलेक्ट्रॉन मांगना है ले जाओ। उनके बाद ये हैं उनके जस्ट छोटे भाई, तो ये भी तुरंत दो इलेक्ट्रॉन होते हैं इनके आउटर मोस्ट शेल में, इनके आउटर मोस्ट शेल में दो तो तुरंत दो दे देंगे। उसके बाद एल्यूमिनियम तुरंत तीनों इलेक्ट्रॉन दे देगा। तो ये मैंने बताया तुम्हें ऑलवेज केस कि इनकी oxidation number कभी भी चेंज नहीं होगी, इनकी oxidation number बच्चों कभी भी चेंज नहीं होगी, हमेशा फिक्स रहेगी, हमेशा फिक्स रहेगी। कब? जब इनका कंपाउंड देखोगे। अब इन्हीं में जो फ्लोरीन है, सबसे ज्यादा लालच इसी के अंदर भरा हुआ है। ये हमारा विजय माल्या तो नहीं है कहीं, तो सबसे ज्यादा लालच इसी के अंदर भरा है। इसको किसी के साथ भी जोड़ो, इसको किसी के साथ भी जोड़ो, ये माइनस कर देगा, है ना। फ्लोरीन को किसी के भी साथ जोड़ो, क्या कर देगा? माइनस कर देगा, खुद से खींच लेगा। तो फ्लोरीन की oxidation number हमेशा अपने कंपाउंड में माइनस वन होती है, हमेशा अपने कंपाउंड में माइनस वन होती है। समझ में आई बात? ये सबसे ज्यादा लालची और ये सबसे ज्यादा साधु इंसान। क्लियर है सबको? सबको क्लियर है? पांचवें रूल पे आते हैं, इनको मैं कहता हूं सेमी ऑलवेज केस।
सेमी ऑलवेज का मतलब इनमें कुछ थोड़ा बहुत चेंज हो सकता है, जैसे हाइड्रोजन। हाइड्रोजन हमारा गिरगिट है। हाइड्रोजन वो है जैसे मौका परस्त इंसान कहते हैं ना कि अगर इससे कमजोर आदमी आया तो उसको मुक्का मार के सामान छीन लिया, इससे ताकतवर आया तो चुपचाप दे दिया, कोई झगड़ा नहीं, कोई दुश्मनी नहीं। तो हाइड्रोजन जब मेटल की बस्ती में गया, कहां गया? मेटल की बस्ती में, तब तो हाइड्रोजन को ऐसा था कौन है टक्कर में, क्यों पड़े हो चक्कर में, कोई नहीं है टक्कर में। तो वो हाल था हाइड्रोजन का, बहुत पावरफुल है मेटल से। लेकिन यही जब नॉन मेटल गया तब देखा कि अरे यहां तो सब, सब बड़े भाई हैं, सब हमसे ज्यादा लालची हैं, सब हमसे ज्यादा पावरफुल हैं। और इलेक्ट्रॉन है हाइड्रोजन भैया के पास एक, पहली शेल में एक इलेक्ट्रॉन, या तो एक इलेक्ट्रॉन दे सकता है या एक इलेक्ट्रॉन ले सकता है। मेटल के पास गया तो खींच लेगा, ले लिया तो कितना चार्ज आ गया, माइनस एक। नॉन मेटल के पास गया तो खो बैठेगा, खिंचवा बैठेगा, नॉन मेटल इससे खींच लेंगे। तो हाइड्रोजन का भी भाई ऑलवेज जैसा है, लेकिन ऑलवेज नहीं, इसलिए सेमी ऑलवेज। मेटल के साथ हमेशा minus one, but non metal के साथ हमेशा प्लस वन। जैसे सोडियम हाइड्राइड, मैग्नीशियम हाइड्राइड, इसमें तुम आयोनाइज करके भी निकाल सकते हो, लेकिन अगर आयोनाइज ना करने का मन करे तो हाइड्रोजन के लिए तुम्हें हमेशा पता है कि किसी भी मेटल के साथ अगर हाइड्रोजन है तो हाइड्रोजन की oxidation number माइनस का वन ही होगा। किसी भी नॉन मेटल के साथ हाइड्रोजन है तो हाइड्रोजन की oxidation number हमेशा माइनस का वन होगा। किसी भी मेटल के साथ हाइड्रोजन है, सॉरी किसी भी मेटल के साथ है तो माइनस वन, और किसी भी नॉन मेटल के साथ है तो हाइड्रोजन की oxidation number हमेशा प्लस वन। हाइड्रोजन की oxidation number हमेशा प्लस वन कितनी होगी? हमेशा प्लस वन होगी। और केस आते हैं, एक और केस समझ लो, इसको कह देते हैं केस नंबर वन और इसको यहीं पे कह लेते हैं केस नंबर बी। ऑक्सीजन का भी थोड़ा थोड़ा वैसा है, थोड़ा थोड़ा। क्यों? क्योंकि ये है सेकेंड मोस्ट इलेक्ट्रोनेगेटिव एटम। ये फ्लोरीन का लेफ्ट हैंड है, फ्लोरीन का लेफ्ट हैंड है। यस यस, इनऑर्गेनिक में भी आता है, यस। अरे इनऑर्गेनिक के साथ तो बहुत बुरा हुआ है बच्चों, इनऑर्गेनिक को तो ऐसे सफाया किया ना एनसीईआरटी ने, ऐसे झाड़ू लगा के सफाई की है कि इनऑर्गेनिक का नामो निशान तक ढूंढना मुश्किल हो रहा है। तो इनऑर्गेनिक का भी कुछ कहा नहीं जा सकता है, बट इनऑर्गेनिक के साथ बहुत गलत हुआ है। ऑक्सीजन को अगर देखें तो एक ही है इससे बड़ा भाई, एक ही है इसका दादा फ्लोरीन, तो फ्लोरीन के साथ जाएगा पॉजिटिव में, फ्लोरीन के साथ जाएगा पॉजिटिव में, बाकियों के साथ माइनस, माइनस में दो दे कर सकता है, माइनस का एक हो सकता है और माइनस का आधा हो सकता है। अगर माइनस का दो है तो इसको बोलते हैं ऑक्साइड। सबसे ज्यादा कॉमन केस है ऑक्साइड का। माइनस का एक है तो इसको बोलते हैं परऑक्साइड, और माइनस का आधा है तो इसको बोलते हैं सुपर ऑक्साइड। अब ध्यान से सुनना, यहीं पे एक डाउट बन गया दिमाग में, यहीं पे एक डाउट बन गया दिमाग में कि यार ऑक्सीजन के लिए क्या मानेंगे, इसका तो सेमी से भी semi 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 always case है। तो अभी के लिए ऑक्सीजन का तुम हमेशा क्या मानोगे, सबसे कॉमन, जहाँ भी ऑक्सीजन दिखे माइनस दो। कैसे पहचानेंगे माइनस एक या माइनस आधा, उसके लिए इंतजार करें नेक्स्ट एपिसोड का। या सुपर ऑक्साइड माइनस आधा, सुपर ऑक्साइड माइनस आधा और परऑक्साइड माइनस वन। थोड़ी सी बात बताता हूँ, ऑक्साइड एटॉमिक आयन होता है ऑक्सीजन का, परऑक्साइड और सुपर ऑक्साइड ये ऑक्सीजन के मॉलिक्यूलर आयन होते हैं। कौन से आयन होते हैं? Molecular ion. एटॉमिक आयन का मतलब अकेला ऑक्सीजन एटम और उस पे माइनस टू, अकेला ऑक्सीजन एटम और उस पे माइनस टू, तो उसको बोलते हैं ऑक्साइड। मॉलिक्यूलर आयन का मतलब दो ऑक्सीजन एटम आते हैं, दोनों पे माइनस वन, दोनों पे माइनस वन, तो दो पे मिला के माइनस का दो। यहाँ पे अभी हम टोटल चार्ज लिख रहे हैं, ठीक है, कंफ्यूज मत होना कि सुपर ऑक्साइड पर ऑक्साइड में पीछे माइनस एक बोला, यहाँ माइनस दो, दो पे मिला के टोटल चार्ज माइनस दो है, दोनों पे माइनस आधा, तो दोनों क्या माइनस आधा मिला के टोटल माइनस का एक। तो सुपर ऑक्साइड में दोनों ऑक्सीजन एटम पे माइनस आधा और पर ऑक्साइड में दोनों ऑक्सीजन एटम पे माइनस वन। पर ऑक्साइड में दोनों ऑक्सीजन एटम पे माइनस वन और सुपर ऑक्साइड में दोनों ऑक्सीजन एटम पे माइनस का हाफ, माइनस का हाफ। क्लियर सबको? सबको समझ में आई बात? कैसे पहचानेंगे उसका केस अभी सिखाया जाएगा, अभी केस अगली क्लास में सिखाया जाएगा कि ये बात कैसे पहचानी जाएगी, कहाँ पे ऑक्सीजन पर ऑक्साइड है, कहाँ पे माइनस हाफ। याद नहीं रखना है, मैं फिर से बोल रहा हूँ, oxidation number ऑल्टरनेटिव रास्ता, या तो तुम रट लो या oxidation number निकाल लो। तो oxidation number निकालते समय बहुत कम बातें ऐसी हैं जो तुम्हें याद रखनी है। एक इलेक्ट्रोनेगेटिविटी वाली बात बताई है जो याद रखनी है। एग्जाम्पल दिखाता हूँ, जैसे K M N O four है, तो भैया K M N O four में हमें पता है ना कि पोटेशियम अल्कली मेटल है, हमेशा प्लस एक, जब तक पता ना हो ऑक्सीजन माइनस दो, जिसके बारे में कोई रूल नहीं पढ़ा उसका एक्स, जिसके बारे में कोई रूल नहीं पढ़ा उसका एक्स। अब प्लस एक वाला कितना एटम है, एक, एक्स वाले कितने एटम है, एक, माइनस दो वाले कितने हैं, चार, तो माइनस दो इंटू चार हो गया। टोटल चार्ज कितना है, जीरो, सबका समेशन टोटल चार्ज के बराबर।
एक्स आ गया प्लस का सेवन, एक्स आ गया प्लस का सेवन। क्लियर? दूसरे पे आते हैं, NO3 माइनस। नाइट्रोजन के लिए हमने कोई रूल नहीं पढ़ा तो नाइट्रोजन का एक्स। ऑक्सीजन के लिए कॉमनली क्या मानते हैं? माइनस टू। तो जब तक तुम परऑक्साइड सुपर ऑक्साइड नहीं समझ रहे हो, ऑक्सीजन का माइनस टू मानेंगे। एक्स वाले कितने एटम है? एक। माइनस टू वाले कितने एटम है? तीन। तो माइनस टू इंटू थ्री छह। टोटल चार्ज कितना है? माइनस का एक। साइन का थोड़ा ध्यान रखना, साइन का थोड़ा सा ध्यान रखना। साइन से सावधानी हटी तो oxidation number में दुर्घटना घटी। साइन से यदि सावधानी हटेगी तो oxidation number में दुर्घटना घटेगी। बहुत बढ़िया शिवम, यस प्लस फाइव, बहुत बढ़िया। अब समझ में आई ना, अब आया ना ऊंट पहाड़ के नीचे। चलो एक और देता हूं, इसमें निकालो। O F two, O F two में ऑक्सीजन और फ्लोरीन की oxidation number, O F two में ऑक्सीजन और फ्लोरीन की oxidation number, O F two में ऑक्सीजन और फ्लोरीन की oxidation number. C U S O four, C U S O four, yes बहुत बढ़िया। अब देखो ऑक्सीजन फ्लोरीन में काम बन गया ना। ऑक्सीजन को वैसे तो माइनस दो मानते हैं, बट फ्लोरीन के साथ दिख जाए तो प्लस, क्योंकि फ्लोरीन का ऑलवेज है, ऑलवेज केस भारी पड़ेगा सेमी ऑलवेज पे, तो इसका माइनस वन है तो इसका पता नहीं, प्लस हो सकता है। अब माइनस दो मत मान लेना, फ्लोरीन के साथ, फ्लोरीन के साथ ऑक्सीजन को माइनस का दो नहीं मान सकते, फ्लोरीन के साथ ऑक्सीजन को माइनस का दो नहीं मान सकते। तो एक्स मान लिया, एक्स वाला एक, माइनस एक वाले दो, टोटल चार्ज जीरो, तो ऑक्सीजन की oxidation number आ गई प्लस टू, ऑक्सीजन की oxidation number आ गई प्लस टू। ऐसे केस में अगर आते हैं कॉपर सल्फेट, अब ऑक्सीजन को माइनस दो मान सकते हैं, सल्फर भी नहीं पता, कॉपर भी नहीं पता, रूल मैंने दोनों के लिए नहीं पढ़ा, ना मुझे सल्फर पता ना कॉपर पता। तो अगर एक से ज्यादा अननोन है, एक से ज्यादा अननोन है तो पहले उसको आयोनाइज कर लो। आयोनाइज करेंगे तो ये टूटेगा कॉपर प्लस टू और सल्फेट एनायन में। कॉपर का तो भाई सीधे सीधे दिख गया, कॉपर का तो सीधे सीधे दिख गया प्लस का टू, कॉपर का तो सीधे से, हाँ बहुत सही, बहुत बढ़िया, यस यस मौसमी, रफीक, शिवम, सही बात है, यस बहुत ही बढ़िया सीख रहे हो तुम लोग। कॉपर का दिख गया प्लस टू का बच्चों, इसका पता नहीं। चलो वाई वाला एक, माइनस दो वाले चार, वाई वाला एक माइनस दो वाले चार, ये बराबर आया माइनस दो, वाई बराबर आ गया प्लस का सिक्स।
क्योंकि हमारे पास इक्वेशन एक ही बनती है और एक इक्वेशन से हम एक ही वेरिएबल निकाल पाएंगे। इक्वेशन एक ही बनेगी और एक इक्वेशन से एक ही वेरिएबल निकाल पाएंगे, तो इसलिए ये करना इंपॉर्टेंट हो गया कि हमें यहां पे आयोनाइज करना है, हमें यहां पे आयोनाइज करना इंपॉर्टेंट हो गया। क्या सबको ये बात समझ में आ गई है? क्या सबको ये बात समझ में आ गई? तो थोड़ा सा लेवल पे और ऊपर जाएंगे, थोड़ा सा लेवल पे और ऊपर जाएंगे, oxidation number निकालने के लेवल पे थोड़ा सा और ऊपर जाएंगे। बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, yes yes, hello Anu, hello Mausami, yes Anu. B R three O eight में ब्रोमीन की oxidation number निकालो, बी आर थ्री ओ एट में ब्रोमीन की oxidation number निकालो। ये एनसीईआरटी का एग्जाम्पल है और इस पे क्वेश्चन देखा गया है, इसका स्ट्रक्चर पूछा गया था, क्वेश्चन देखा गया है जिसका स्ट्रक्चर पूछा गया था। Yes Shivam, plus twenty, plus twenty या प्लस टू हो? हेलो स्नेहा, हेलो ज्योति, क्या हाल चाल है? माइनस, एक बार मौसमी अपना आंसर चेक कर लो, माइनस सिक्सटीन बाई थ्री आ रहा है क्या? एक बार साइन जरूर चेक कर लेना बेटा, oxidation number में साइन बहुत मैटर करता है, oxidation number में साइन बहुत मैटर करता है बेटा। छोड़ा नहीं है, थोड़ा सा हर्डल है, तुम कह सकते हो एक रुकावट है, उसको बस पार करने की कोशिश है। एक रुकावट है, वो जैसे ही पार होगी, मैंने सुबह भी बच्चे को बोला था कि एक दो दिन का समय दो, उस रुकावट को भी पार करते हैं। अरे फैन क्लब ऐसे कैसे कह सकते हो, इतना बेकार आरोप लगाओगे और तुम कह रहे हो फैन हो। देखो माइनस का दो और एक्स, तो थ्री एक्स माइनस सोलह बराबर जीरो, एक्स बराबर आएगा plus sixteen by three, plus sixteen by three. अब एक बीस रुपए के नोट पे ये बात नोट कर लो, बीस रुपए के नोट पे ये बात नोट कर लो। क्या बात नोट करोगे? Oxidation number का फ्रैक्शनल या जीरो आना सही है। Oxidation number फ्रैक्शन भी आ सकती है, जीरो भी आ सकती है, ठीक है, ध्यान से सुनना बात को। Oxidation number फ्रैक्शन भी आ सकती है, जीरो भी आ सकती है। इसका मतलब क्या है कि जिस भी एटम की oxidation number फ्रैक्शन या जीरो आई है, जिस भी एटम की oxidation number फ्रैक्शन या जीरो आई है, वहां पे वो एटम एक से ज्यादा, एक से ज्यादा अलग-अलग केमिकल फॉर्म में है, एक से ज्यादा अलग-अलग केमिकल फॉर्म में है, और जो वैल्यू आई है वो एवरेज वैल्यू आई है। जो भी वैल्यू आई है वो वैल्यू एवरेज है, वो वैल्यू क्या है, एवरेज है, ठीक है। यस अनु, और इसीलिए अनु हमने 11 में भी देखो यहाँ पे भी Redox स्टार्ट किया है, ताकि तब तक के लिए आप चाहो तो यहाँ से Redox समझ सकते हो। Redox इसीलिए मैंने स्टार्ट किया ताकि Redox को समझ सको, Redox चैप्टर तुम्हारा कंटिन्यू होता रहे। तो आज oxidation number सीखेंगे, फिर वैसे ही कंटिन्यू करेंगे अगले लेक्चर से। बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, ठीक है। तो इसीलिए यहाँ भी हम Redox ही कर रहे हैं, oxidation number ही सीख रहे हैं। एक बार oxidation number की दोबारा से प्रैक्टिस करते हैं और फिर oxidation number को आगे लेके जाएँगे। क्लियर? यस, सीरी कहां से ऑन हो जाती है। अब देखो oxidation number का फ्रैक्शन या जीरो आने का मतलब क्या है कि एवरेज आई है। जरा इसका स्ट्रक्चर देखो, ये स्ट्रक्चर मान लो कि पता है, ब्रोमीन से ऑक्सीजन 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 खींचेंगे, माइनस दो माइनस दो माइनस दो, छह बार खींचा तो प्लस छह। ब्रोमीन ब्रोमीन आपस में कोई खींचातानी नहीं, ऑक्सीजन खींचा खींचा, माइनस दो माइनस दो, चार बॉन्ड खींचे प्लस चार। ये वाला ब्रोमीन भी किनारे वाले ब्रोमीन की तरह प्लस छह। दो ब्रोमीन प्लस छह की स्टेट में है, एक ब्रोमीन प्लस चार, दो प्लस छह में है, एक प्लस चार। एवरेज अगर निकालते हैं, एवरेज क्या करना, सबको जोड़ो और जितनी चीजों को जोड़ रहे हो उतने से डिवाइड कर दो, तो एवरेज आएगा छह चार दस चार दस छह सोलह, सिक्सटीन बाय थ्री। कितना एवरेज आया? सिक्सटीन बाय थ्री। कितना एवरेज आया? Sixteen by three. यस रफी, बिल्कुल। ऑल्टरनेट डेज पे क्लास होती है, हर दिन का शेड्यूल मॉर्निंग में तुम्हें मिल जाएगा। ऑल्टरनेट डेज पे होगी, मतलब एक एक दिन छोड़ के। इलेवेंथ और ट्वेल्थ इवनिंग में हम इलेवन का टॉपिक करते हैं और मॉर्निंग में ट्वेल्थ का टॉपिक करते हैं। इसी टाइम पे रहती क्लास, जिस भी दिन होगी चार बजे ही होगी इस चैनल पे। इस चैनल पे जिस भी दिन क्लास होगी चार बजे ही होगी। और शाम वाली क्लास में हम इलेवन के टॉपिक कर रहे हैं, दो चैप्टर कर चुके हैं, तीसरा चैप्टर Redox रिएक्शन कर रहे हैं। मोल कॉन्सेप्ट गैशियस स्टेट कर चुके हैं, Redox रिएक्शन हम कर रहे हैं। अगर तुम्हें फ्री टाइम मिले बीच में तो तुम गैशियस स्टेट को रिवाइज पहले करना या मोल कॉन्सेप्ट को रिवाइज कर सकते हो। क्लियर है सबको? चलो देखो, देखो वही वैल्यू यहां आई, वही वैल्यू यहां आई, लेकिन इंस्ट्रक्शन हमें यह भी बता दिया कि भाई अलग अलग है। इंस्ट्रक्शन हमें यह भी बता दिया कि अलग अलग है। सुबह भी भाई मैं ही कराऊंगा, ट्वेल्थ के टॉपिक कराता हूं। सुबह वाले में हमने इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री स्टार्ट किया है, सुबह वाले में हमने इलेक्ट्रोकेमिस्ट्री स्टार्ट किया है।
देखो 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 देखो, इधर देखो। अब मैं तुम्हें एक बहुत तगड़ा सा एप्लीकेशन दिखाता हूं आज। NEET 2019 का सवाल है, NEET 2019 का सवाल है। ट्राइब्रोमो ऑक्टा ऑक्साइड, ट्राइब्रोमो ऑक्टा ऑक्साइड का स्ट्रक्चर पूछा है। क्वेश्चन पढ़ के कहीं से भी नहीं लग रहा है कि ये Redox Reaction का क्वेश्चन है। सुबह ग्यारह बजे, सुबह ग्यारह बजे जिस भी दिन क्लास होगी उस दिन का शेड्यूल तुम्हें मॉर्निंग में वैसे दिख जाएगा, शेड्यूल तुम्हें मॉर्निंग में दिख जाएगा जिस भी दिन क्लास होगी, ठीक है। ट्राइब्रोमो ऑक्टाऑक्साइड, अब इस क्वेश्चन पे ध्यान दो, अब इस क्वेश्चन पे ध्यान दो, बहुत ही तुम्हारा मतलब दिमाग एकदम ठंडा हो जाएगा। ट्राइब्रोमो ऑक्टाऑक्साइड कहीं भी दूर दूर तक क्वेश्चन में नहीं लग रहा है कि oxidation number का क्वेश्चन है। बनाते कैसे देखो, एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, एनसीईआरटी में स्ट्रक्चर दिया है, एनसीईआरटी का क्वेश्चन है, एनसीईआरटी में स्ट्रक्चर दिया है, या तो याद हो या तो याद हो, नहीं याद है तो क्या करेंगे, माइनस दो एक्स अभी देखा है, एक्स कितना आ रहा है, प्लस सोलह बाई तीन, प्लस सोलह बाई तीन आ रहा है, ठीक है। एवरेज, एवरेज इस स्ट्रक्चर को देखें, इससे नहीं, यहां से शुरू करते हैं। दो दो चार दो छह, ये वाला ब्रोमीन प्लस छह में, छह ऑक्सीजन खींचेंगे प्लस छह में, दो सिर्फ दो ही खींच पाएंगे, ये वाला ब्रोमीन प्लस दो में, दो दो चार एक पांच, पांच खींचेंगे, ये वाला ब्रोमीन प्लस पांच में। स्ट्रक्चर कह रहा है एवरेज लेते छह दो आठ पांच तेरह, थर्टीन बाई थ्री, क्या ये एवरेज वैल्यू से मैच किया? नहीं, यानी ये गलत स्ट्रक्चर है। क्या ये एवरेज वैल्यू से मैच कर रहा है? नहीं कर रहा है, यानी ये गलत स्ट्रक्चर है। इस पे आते हैं, दो तीन चार प्लस चार में है ये वाला, दो दो चार ये भी प्लस चार में है, एक दो तीन चार ये भी प्लस चार में है, चार चार आठ चार बारह, बारह बाय तीन, क्या ये एवरेज से मैच कर रहा है? नहीं, गलत स्ट्रक्चर। तो अगर मुझे स्ट्रक्चर नहीं भी याद है तो भी oxidation number की हेल्प ले सकते हैं। इसीलिए मैंने कहा oxidation number निकालने से ज्यादा जरूरी उसका एप्लीकेशन है, oxidation number निकालने से ज्यादा जरूरी उसका एप्लीकेशन है। यहां देखो दो दो चार दो छह, दो और एक तीन, तीन ऑक्सीजन खींचेंगे, वही देख रहा हूं कौन खींचेगा कौन खिंचवाएगा। दो दो चार छह तीन नौ नौ चार तेरह, थर्टीन बाय थ्री, अभी भी एवरेज मैच नहीं किया, गलत। और NEET 2019 का सवाल है, NEET 2019 का सवाल है। यहां पे देखो दो दो चार दो छह, ये वाला ब्रोमीन प्लस छह में, दो दो चार ये वाला ब्रोमीन प्लस चार में, दो दो चार दो छह ये वाला ब्रोमीन प्लस छह में, छह चार दस चार छह सोलह, एवरेज लोगे सोलह बाय तीन आएगा, एवरेज मैच कर रहा है, सही स्ट्रक्चर ऑप्शन ए है।
दूर दूर तक क्वेश्चन पढ़ के तुम्हें नहीं लगेगा कि सर यहाँ पे oxidation number का कॉन्सेप्ट लग सकता है, लेकिन oxidation number की खूबसूरती ही इसी में है कि वो बहुत सारी बातें समझा पाएगा। और एक बार तुम्हें इलेक्ट्रोनेगेटिविटी से निकालने का आइडिया लग गया तो आसानी से निकाल पाओगे। समझ में आया क्या सबको ये बात समझ में आई? फिर तो वो छोटे छोटे बच्चों जैसे सवाल होते हैं, ये बच्चों जैसे सवाल हैं। अभी के लिए मैं तुम्हें प्रैक्टिस के लिए ये सवाल होमवर्क में दूँगा। अगली क्लास में जब आना तो इन सवालों को जरूर लगा के आना, क्योंकि क्या होगा अगली क्लास में तुम्हें oxidation number में एक लेवल ऊपर लेके जाएँगे। यहां भी फ्रैक्शन में आएगा, फ्रैक्शन मतलब एवरेज वैल्यू, फ्रैक्शन का मतलब एवरेज वैल्यू। तो अगली क्लास में तुम्हें एक और लेवल ऊपर लेके जाएँगे कि भाई कोऑर्डिनेशन कंपाउंड, कॉम्प्लेक्स कंपाउंड, इनमें oxidation number कैसे निकालते हैं। कोऑर्डिनेशन कंपाउंड, कॉम्प्लेक्स कंपाउंड, इनमें oxidation number कैसे निकालते हैं। अभी के लिए यह बात जरूर नोट करके रखना कि oxidation number की वैल्यू फ्रैक्शन या जीरो आती है, इसका क्या मतलब निकलेगा, इसका क्या मतलब निकलेगा, इसका क्या मतलब निकलेगा। यस, बहुत बढ़िया, अरे यार कितने टैलेंटेड हो गए हो। होमवर्क के क्वेश्चन दिया तो आंसर भी बता दिया। इसके बारे में डिटेल जाननी है तो ये दो ऑक्साइड का मिक्सचर होता है, एक FeO और एक Fe2O3। ऐसे ऑक्साइड को इसीलिए मिक्स्ड ऑक्साइड कहते हैं। कभी-कभी क्वेश्चन ऐसा आ जाता है कि इसमें से कौन सा ऑक्साइड मिक्स्ड ऑक्साइड है, इनमें से कौन सा ऑक्साइड मिक्स्ड ऑक्साइड है, और वो कैसे पता चलेगा, वो कैसे पता चलेगा? Oxidation number निकाला, फ्रैक्शन, फ्रैक्शन का मतलब एवरेज, एवरेज का मतलब एक से ज्यादा अलग-अलग oxidation number, एवरेज का मतलब एक से ज्यादा अलग-अलग oxidation number. यहां वाला आयरन प्लस दो में है, यहां वाला आयरन प्लस तीन में है। एवरेज देखोगे तो प्लस दो वाला एक, प्लस तीन वाले दो, टोटल आयरन तीन, एवरेज वैल्यू आई plus eight by three. Plus eight by three is your average value, plus eight by three is your average value. Mixed oxide question hard नहीं रहा, आप कहां रहा हार्ड? मिक्स्ड ऑक्साइड सीधे सीधे कैसे पहचानोगे? चार ऑक्साइड दिए हैं, देख लो किसमें फ्रैक्शन में आ रही है, जिसमें फ्रैक्शन आ रही है वो मिक्स्ड ऑक्साइड। इसीलिए मैंने कहा इनऑर्गेनिक chemistry में जो तुम्हें लगता है ना याद रखने वाला क्वेश्चन है, Redox उसको लॉजिकल बना देता है, Redox उसको लॉजिकल बना देता है। तो उम्मीद करता हूं सब सारे बच्चों को oxidation number का बेसिक कॉन्सेप्ट समझ में आ गया हो। Oxidation number कैसे निकलता है, कैसे समझा जाता है, कैसे उस पर क्वेश्चन किए जाते हैं। यस, अब नहीं हार्ड। तो अब बच्चों हम लोग नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे।
नेक्स्ट क्लास में हम लोग, नेक्स्ट क्लास में हम लोग परऑक्साइड ऑक्साइड आइडेंटिफिकेशन सीखेंगे कि भाई कैसे परऑक्साइड सुपरऑक्साइड को आइडेंटिफाई कर सकते हैं बिना याद किए, और Redox की मीनिंग को समझेंगे कि रिडक्शन और ऑक्सीडेशन का मतलब क्या होता है, रिडक्शन और ऑक्सीडेशन का मतलब क्या होता है। तो उम्मीद करता हूं सबको यार मजा आया होगा, समझ में आया होगा। जुड़ने के लिए बहुत बहुत थैंक यू, बहुत बहुत धन्यवाद। अगर ऐसे ही पसंद आया तो अगले लेक्चर में भाई जरूर आना, क्योंकि लेक्चर कंटिन्यू करोगे तो ही कॉन्सेप्ट कंटिन्यू हो पाएगा। तो अगले लेक्चर में मिलते हैं, क्वेश्चन होमवर्क में रहेंगे, ठीक है। रफीक, NEET लेवल पे ऐसा क्वेश्चन बनेगा नहीं, बट अगर दोनों मान लो तुम ऑप्शन से नहीं निकाल पा रहे हो, दो चीजें आ गए जिनमें एवरेज है, तो वो क्वेश्चन चाहता है कि तुम्हें याद हो, फिर वो क्वेश्चन मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन बन जाएगा। लेकिन NEET लेवल में ऐसा क्वेश्चन वो बनाते नहीं, बहुत टफ लेवल नहीं बनाते हैं। तो अगर तुम्हें लगता है कि दो ऑप्शन ऐसे हैं जिनमें एवरेज है, तो वो क्वेश्चन फिर याद रखने वाला क्वेश्चन है, या वो कोई ऐसा एग्जाम्पल है जो बहुत कॉमन एग्जाम्पल है, बहुत कॉमन एग्जाम्पल है, ठीक है रफीक। तो अगर दो तुम्हारे पास फ्रैक्शन में आ गए तो या तो वो क्वेश्चन मेमोरी बेस्ड हो गया या वो क्वेश्चन ऐसा होगा जो मोस्ट कॉमन एग्जाम्पल है। तो मिलते हैं बच्चों अगले लेक्चर में। Thank you all, have a great day. Practice करते रहो, फिजिकल Chemistry में सबसे ज्यादा वेटेज है प्रैक्टिस करने का। एनसीईआरटी बाद में पढ़ेंगे, प्रैक्टिस पहले करेंगे। कॉन्सेप्ट सीखा उसकी प्रैक्टिस करेंगे, बार बार प्रैक्टिस करेंगे, कॉन्सेप्ट याद रहेगा। So thank you all, bye bye, tata, take care.